दोस्तों ये वीडियो बड़े ही ध्यान से देखना और आप लोगों को ये बताना है कि ये जो पूरी दुर्घटना घटी इसमें किसकी गलती थी, क्योंकि ये अकेली दुर्घटना नहीं है, देश में कई सारे लोगों की जान जाती है साल भर में इस तरीके के इंसिडेंट की वजह से। ध्यान से देखना और देखता हूँ कौन-कौन पकड़ पाता है गलती। समझ में आया दोस्तों यहाँ पर किसकी गलती थी? वो जो इंसान छतरी पकड़े हुए है उसने उसको ऊपर लगा दिया तार में और तार में करंट लगा, जिसकी वजह से पूरी दुर्घटना देखने को मिली। और ये अकेली दुर्घटना नहीं है, अभी कुछ दिनों पहले 6 से 7 लोगों की जान चली गई थी। एक पर्टिकुलर इंसिडेंट में शादी चल रही थी, वहाँ पर लोग मजे में नाच रहे थे और डीजे वाला डीजे बजा रहा था, ऊपर को वायर गया हुआ था, डीजे का तार उसमें बेसिकली डीजे का जो कुछ पर्टिकुलर लोहे का पार्ट उसमें टकराया और सारे के सारे लोगों की जान चली गई एक मिनट के अंदर अंदर। ये ऐसे इंसिडेंट होते हैं जो बड़ी लापरवाही के इंसिडेंट हैं, वरना इनसे जो लोगों की जान जा रही है उनको बड़ी आसानी से बचाया जा सकता है। आप लोगों को ये नहीं लगता? तो हमेशा सावधानी रखनी चाहिए, जरा सी गलती या फिर जल्दबाजी जो है बहुत सारे लोगों की जान लेकर चली जाती है। एक ऐसा इंसिडेंट मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया था, एक इंसान जो है वो झंडा टांग रहा था यहाँ पर 15 अगस्त के दिन, देखा वो वाली वीडियो मैंने शेयर की थी आप लोगों के साथ में। वो झंडा टांग रहा था लोहे के उस पर और वहाँ पे तार था, तो जैसे उसने झंडा उसको रोड को ऊपर किया वो उसमें लटक गया। तो थोड़ा सा ध्यान रखो यार, ये सारी वो चीज़ें हैं जिनको हम लोग रोक सकते हैं। कई सारे लोगों की जान जाती है और उनके ऊपर उनका परिवार भी डिपेंडेंट होता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। How's the josh? How's the josh? How's the josh? How's the josh? तो सबसे पहले तो ये बताओ हाउस the जोश? जोश बिल्कुल हाई होना चाहिए और अगर अब तक हाई नहीं था तो अब मैं आप लोगों का हाई करने वाला हूँ, ठीक है। <laughs> ऐसा क्यों बोल रहा हूँ वो भी आप लोगों को पता चलने वाला है। और हाँ, जो ये स्टार्टिंग में वीडियो लगाता हूँ उसका बेसिक पर्पज़ ये रहता है कि आप लोग चीज़ों से अवेयर हो सको और इन अवेयरनेस को अपने तक ही नहीं रखना है, दूसरों तक भी पहुँचाना है ताकि कुछ लोगों की जान बच जाए, ठीक है। तो ये आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है। एक रेस्पॉन्सिबल सिटीजन, एक भारतीय नागरिक होने के नाते कम से कम इतनी तो रेस्पॉन्सिबिलिटी यार आप लोगों की होती है कि कुछ ऐसी चीज़ें जो कि अवेयरनेस की है वो लोगों तक आप लोग जरूर पहुंचाओ, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर अर्णब के बारे में। यार एक तरीके से आप लोग खुद सोचो, एक छोटी सी बात मैं आप लोगों के साथ में यहाँ पर शेयर करना चाहता हूँ। जैसे जैसे कोई फेस्टिवल आता है या फिर कोई भी इस तरह का फंक्शन होता है तो अक्सर लोग जो है पढ़ाई वढ़ाई छोड़कर बैठ जाते हैं। और मुझे कैसे पता चलता है, जैसे वीडियो के ऊपर इंगेजमेंट कम हो जाती है, बच्चे कम आंसर देना स्टार्ट कर देते हैं, पार्टिसिपेट करना बंद कर देते हैं, वीडियो देखना बंद कर देते हैं। सेम काम वो अपनी कंप्लीट पढ़ाई के साथ में करते होंगे कि एक दो दिन है क्या जा रहा है, अपना अच्छे से दीपावली सेलिब्रेट कर लेते हैं।
उसके बाद में फिर जो है पढ़ाई सढ़ाई करते रहेंगे। आप लोग खुद सोचो, एक बार अपने आप को अर्णव की जगह रख के देखो। कुछ दिनों पहले मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया था कि अर्णव का अभी सिलेक्शन हुआ UPSC के अंदर में, और अभी यहाँ पर स्टेट पीसीएस के अंदर में जो कि यूपी का एग्जाम था उसमें डिप्टी कलेक्टर बन गए, यानी कि सिक्सटीन्थ रैंक है, समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर। तो एक तरीके से आप लोग ड्रीम जो बोल सकते हैं, अगर आप लोग अंडर फिफ्टी के अंदर अगर आप लोग आ रहे हैं अपनी रैंक लेकर, आप लोगों को जो चाहिए वो आप लोगों को मिलेगा। तो रियलिटी यहाँ पर क्या है, अब सोचो अर्णव के घर पर दीपावली कैसे बन रही होगी, अर्णव कैसे दीपावली सेलिब्रेट कर रहा होगा, ठीक है, आप लोग सोच के देखो एक मिनट के लिए। तो वो वाली फीलिंग अगर आप लोगों को चाहिए तो कुछ टाइम के लिए आप लोगों को इन चीज़ों से थोड़ा हट भी जाओगे ना, कुछ बिगड़ने वाला नहीं है यार। अगर आप लोग सोशल मीडिया, ये फेस्टिवल, शादी विवाह, बर्थडे पार्टी, घूमना फिरना, पिक्चर्स वगैरह, मूवी वगैरह, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप लोगों को बिल्कुल ही साधु वाली जिंदगी जीनी है, जीनी भी है, ये काम अगर करना भी है थोड़ा बहुत तो क्या करना है, अपना एक मिनिमम स्टडी शेड्यूल अपना रखना है कि यार कम से कम इतना तो खत्म कर लेते हैं आज, इसके बाद में फिर चीज़ें आगे देखेंगे। यानी कि कम से कम छः से आठ घंटे अपना पढ़ाई कर लो, उसके बाद में जो टाइम बढ़ता है उसमें आप लोग इंजॉय भी कर लो। तो अगर दीपावली आप लोगों को एंजॉय करनी है, ये नहीं कि पूरे दिन सड़कों पर घूमे जा रहे हैं, मूवी देख रहे हैं, इधर उधर चलो घूमने निकल जाते हैं, शाम को अपना अच्छे से सेलिब्रेट कर लेना, दीप वीप जलाना, जो भी आप लोगों को सुटेबल लगे वो शाम को आप लोग कर सकते हैं एक डेढ़ घंटे में। पर मॉर्निंग में आप लोग अपना बैठ के अच्छे से पढ़ाई नहीं कर सकते हैं। तो यही बात मैं बोल रहा हूँ, और यही इंसान जो होता है वो अपना सिलेक्शन लेकर आता है, और फिर यहाँ पर ऐसा रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिल रहा है। मतलब जब मैंने बात की अभी यहाँ पर जब रिजल्ट आया अर्नब का, तो मतलब एक अलग ही लेवल की खुशी थी, समझ रहे हो आप लोग, मतलब अंदर से लग रहा था कि हाँ एक इंसान के अंदर से खुशी फूट फूट कर बाहर निकल रही है। तो वो कब होता है? वो तब होता है कि जब इंसान ने मेहनत की है और वो मेहनत एक अच्छा रिजल्ट देती है। कुछ दिनों पहले तक जब यहाँ पर UPSC का रिजल्ट नहीं था, तब तक ऐसा लग रहा होगा कि यार पता नहीं जिंदगी में क्या होने वाला है, पता नहीं जिंदगी कैसे चलेगी आगे। पर जैसे ही पहले UPSC का रिजल्ट आया, खुशी मतलब सातवें आसमान पर, और फिर यहाँ पर इस ये रिजल्ट आ गया। अब सोचो कितनी शानदार तरीके से इंसान जो है वो जिंदगी को लेके आगे चल सकता है। सोचो अब घर में दीपावली कैसे सेलिब्रेट की जाएगी। तो आप लोगों को अर्णव वाली दीपावली चाहिए या फिर जैसी दीपावली अभी चल रही है बेरोजगारी दीपावली, वो वाली दीपावली चाहिए? उस वाली दीपावली में जो भी मिलेगा ना बेरोजगारी में, ये पूछेगा और क्या कर रहे हो, ये तो पटाखे तो पटका लिए, चलो जिंदगी को एंजॉय तो कर लिया, इसके अलावा क्या कर रहे हो। तो सोचो यार इसके बारे में जरा। और फिलहाल अभी अगर आप लोग इस चीज़ को सीरियसली ले लोगे ना, थोड़ा सा भी सीरियसली ले लोगे, तो आप लोग बैठकर अपने काम पर फोकस करोगे। आप लोग खुद सोचो, मतलब मेरी तो कोई पेपर नहीं है ना, मैं बैठकर आप लोगों के लिए वीडियो बना सकता हूँ, ठीक है। तो आप लोग क्या अपने लिए बैठकर पढ़ नहीं सकते? आप लोगों के मम्मी पापा अपना सारा काम करते हैं, बल्कि त्योहार में मम्मी का काम बढ़ जाता है यार। आप लोगों ने देखा होगा घर की साफ सफाई करना है, आप लोग भी कई बार उसमें हाथ बटाते हो। कई सारी जो अभी SLV फैमिली की लड़कियां हैं वो मेल कर रही थी कि सर अभी दीपावली में थोड़ा सा कम पढ़ाई कर पाएंगे क्योंकि घर में साफ सफाई करनी है। तो खुद सोच के देखो एक मिनट के लिए, वो सारे काम आप लोग जिस तरीके से कर रहे हो, क्या अपनी पढ़ाई को भी उसी तरीके से पार्ट नहीं बना सकते आप लोग उसको? तो ये बात थोड़ा सा जरूर ध्यान रखिएगा।
क्योंकि असलियत में जो रिजल्ट आना है वो यहाँ से आना है, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें तो हर साल आनी है और रिपीटेडली आनी है, जब तक इस धरती पर हो तब तक आनी है। तो आप लोग क्यों ना आने वाली ज़िंदगी को सुनहरा बनाओ बिल्कुल अर्नब की तरीके से, और अपनी दीपावली को शानदार तरीके से सेलिब्रेट करो फिर आगे आने वाले टाइम में। कैसा रहा, ठीक है। तो कांग्रेट्स लिखना कमेंट बॉक्स में अच्छे से। और एक छोटी सी वीडियो यहाँ पर अर्नब के द्वारा शेयर भी की गई थी कल, ये भी आप लोग देखना। शॉर्ट वीडियो है, लगभग पचास बावन सेकंड की है, देखना। उसके अंदर यहाँ पर इनके द्वारा कुछ बातें की गई है और बहुत सारे बच्चों के मेल आ रहे हैं कि सर गाइडेंस के लिए थोड़ा वीडियो बनाया जाए। तो आगे आने वाले टाइम में एक बार दीपावली सेलिब्रेट कर लेने दो, उसके बाद में बहुत सारी एक तरीके से गाइडेंस की वीडियो आप लोगों को देखने को मिलेगी, टेंशन मत लेना, ठीक है। अच्छे से आप लोगों की प्रिपरेशन होगी तो आप लोग ध्यान रखिएगा। एक और यहाँ पर खुशखबरी आप लोगों को देखने को मिल रहा है दीपा की। तो दीपा का यहाँ पर उड़ीसा के अंदर सिलेक्शन हुआ और इनकी रैंक है 354। तो आप लोग समझ सकते हैं यार, ये अलग ही लेवल की चीज़ होती है जब आप लोग इस तरीके से सिलेक्शन लेकर आते हो, ठीक है। और कई सारे बच्चे यार देखो ना, ये ना एक, एक तरीके से ये नहीं कहते कि दोनों तरफ से ये प्यार है। आप लोग यार इतनी इज्जत दे देते हो, मतलब कई बार तो बोल देते हो कि गोड है, गोड मत बोला करो, दोस्त बोल दे करो, ठीक है। वो एक अलग लेवल की चीज़ हो जाती है, अपने से दूर मत करो। भगवान जो है ना उसको कभी आप लोग बेसिकली देख नहीं पाते हो, टच नहीं कर पाते हो। मुझे जब भी मिलोगे गले मिल सकते हो, हाथ मिला सकते हो आराम से, आप लोगों से बैठकर मैं बातें कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें नॉर्मली भगवान के साथ में नहीं होती है। तो दोस्त अच्छा है, दोस्त बोलो, टीचर बोलो, भाई बोलो, मतलब बहन तो नहीं बोल सकते <laughs> मतलब एक तरीके से गोड मत लिखा करो यार, ठीक है। थोड़ा सा वो मतलब गोड या फैन लिख देते हैं कई बार, सर बहुत बड़ा फैन हूँ, फैन नहीं, मैं आपका बहुत ही प्यारा दोस्त हूँ, ठीक है। तो आप मेरे छोटे भाई बहन जैसे हो यार, तो उस तरीके से आप लोग बोला करो। कुछ बड़े भी होंगे तो बड़े भाई बहन जैसे हैं जो थोड़े मेरे से एज में बड़े होंगे, तो उस तरीके से आप लोग देखा करो। तो मतलब जब इस तरीके के मैसेज आते हैं ना, मेल आते हैं, मतलब कि सिलेक्शन हो गया, मैं मेरी दीपावली बन गई, ठीक है। <laughs> आप लोग देख लो, आप लोग अपनी कैसे सेलिब्रेट करनी है। मेरी तो बन गई, इतने सारे यूपीपीसीएस के रिजल्ट, इतने सारे उड़ीसा के, और यहाँ पर अभी अर्नब का रिजल्ट UPSC के अंदर भी और यहाँ पर भी, यार इसको कहते हैं मजा लेना, ठीक है। मैं तो पूरा मजा लूंगा दीपावली का, पर वीडियो जरूर आएगी, ये ध्यान रखना। वीडियो का टाइम वही रहने वाला है, क्योंकि मुझे अपना टाइम बिल्कुल फिक्स रखना होता है, मेरा जो शेड्यूल है वो चलना होता है, मेरी चीज़ें सारी ऐसे चलेंगी। आप लोग देख लेना, आप लोगों को देखना है नहीं देखना है वो आप लोगों के ऊपर है, पर मैं ये आप रिक्वेस्ट करूंगा और कुछ ना करो, कम से कम वीडियो तो देख लेना। इसमें करंट स्टेटिक सारी चीज़ें आप लोगों की कवर हो जा रही है, प्रैक्टिस जो आप लोगों की हो रही है, तो कम से कम वीडियो मत छोड़ना, ठीक है। उसको अपनी लाइफ का पार्ट जरूर रखना कंटिन्यूसली, ओके। और जिस जिसका भी सिलेक्शन हुआ है कांग्रेट्स यार लिख दिया करो, कंजूसी करते हो मैंने देखा है कई बार, कंजूसी मत किया करो, कल को आप लोग का भी सिलेक्शन होगा तो फिर सब लोग कंजूसी करेंगे, अच्छा लगेगा क्या वो? तो एक दूसरे से कम से कम पार्टिसिपेट करो इस तरीके से, ओके। तो कैसा लगा मोटिवेशन, लगी कि आग नहीं लगी अंदर? कब आ रहा है तो मेल जल्दी बताना, ओके। तो अच्छे से एंजॉय करो। और कौन कौन टाइम पर उठा है, डिसिप्लिन यार, रिजल्ट देखो ना, ये जो रिजल्ट आ रहे हैं सारे डिसिप्लिन का रिजल्ट है। डिसिप्लिन नहीं होगा जिंदगी में तो ऐसा रिजल्ट कभी आने वाला है ही नहीं है। तो इसलिए कहता हूँ कि टाइम पे सोना, टाइम पे उठना, एक्सरसाइज करना और अपनी सेहत का ध्यान रखना, ये चीज़ें कर लो, इसके बीच में सारी चीज़ें फिल हो जाती हैं। तो ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अच्छे से एंजॉय करो और ऑल द बेस्ट यार फ्यूचर के लिए, और अच्छे से पढ़ाई करो, जिनके सिलेक्शन हुए हैं वो भी और जो लगे हुए हैं वो भी अच्छे से, ओके। आगे चलते हैं। और हाँ, कई सारे बच्चे बोल रहे हैं, कई सारे बच्चे क्वेश्चन बोलते हैं कि सर क्या UPSC के साथ में State PSC की तैयारी की जा सकती है?
तो अर्नब से बात करूंगा, उसके बाद में फिर सारी बातें बताएंगे कैसे कैसे इन्होंने मैनेज किया है, ताकि आप लोग भी उस चीज़ को अच्छे से लेकर चल सको, ठीक है। तो अच्छे से एंजॉय करेंगे सारी चीज़ें। बाकी बताइए पर्सनैलिटी कौन है, बहुत ही ज़्यादा NEWS में है रिसेंटली, इनका नाम आप लोगों को बताना है, तो देखता हूँ कौन यहाँ पर इनका नाम बताता है। हार्ड वर्क के बारे में कुछ लिखने के लिए आ जाए तो एक अच्छी खासी ये कोटेशन है जो आप लोग मेंस में यूज कर सकते हैं। बात की जा रही है जो जीनियस होता है ना, वो एक ओनली वन परसेंट होता है, 99% हार्ड वर्क आप लोगों को देखने को मिलेगा। एक ऐसा बंदा एक नॉर्मल स्कूल से पढ़कर जो कि यहाँ पर जैसे तैसे पास हो रखा है, वो भी UPSC में एक अच्छी टॉप रैंक लेकर आ रहा है। तो ये क्या है, ये टैलेंट है क्या? ये टैलेंट नहीं है, ये हार्ड वर्क है उस इंसान का, एक स्मार्ट हार्ड वर्क एक सिस्टमेटिक वे में। तो अगर कुछ हार्ड वर्क के बारे में कुछ लिखने के लिए आ जाता है एथिक्स के अंदर में, तो अच्छी खासी कोटेशन से आप लोग यहाँ पर इस, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं उस पर्टिकुलर आंसर को स्टार्ट करने के लिए। तो हमेशा मेहनत ना अक्सर टैलेंट को पीछे छोड़ देती है, अगर टैलेंट जो है वो लापरवाह हो जाता है। और टैलेंट जो जिसको लगता है तो टैलेंटेड है, पढ़ने की जरूरत नहीं है, वो अक्सर लापरवाह हो जाते हैं। तो ये चीज़ आप लोग हमेशा ध्यान रखिए, अपनी ज़िंदगी में मेहनत को इतना आप लोगों को जगह देनी है कि टैलेंट की कहीं जगह ही ना बचे। टैलेंट जो भी है जहां पड़ा रहने दो उसको, मेहनत से ही आप लोग टैलेंट को हरा सकते हो आसानी से, और आप लोगों के साथ में दुनिया भर के ऐसे उदाहरण आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। मतलब कहने का यार मेहनत इतनी कर दो, इतनी कर दो कि कामयाब भी शर्मा जाए कि यार ये इंसान नहीं मानेगा, इसके पास में तो जाना ही पड़ेगा। तो वो वाली चीज़ आप लोग देखो, आप लोग मेहनत में कमी करते हो, इसलिए सक्सेस आप लोग के पास में आने में शर्माती है, लगता है कि यार ये ना मेरे को थाम ही नहीं पाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से कोशिश करो कि ज़िंदगी में इतना जी तोड़ मेहनत कर दो कि यार ये एक चीज़ तो कम से कम ले लो अपनी ज़िंदगी में, फिर आगे की ज़िंदगी तो सोचो। आप लोग खुद सोचो, अगर आगे आने वाले टाइम में अर्नब को अपने बच्चों को मोटिवेट करना है तो क्या किसी और का उदाहरण देने की जरूरत पड़ेगी कि पढ़ लो, उसने देखो ये निकाल लिया, बच्चे बोलेंगे आपने क्या किया है, तो बोलेगा ये देखो ये कर रखा है, UPSC ये कर रखा है, ठीक है, और आगे भी अभी UPSC आगे दिया जाएगा ये कर रखा है, ठीक है। तो दुनिया में अपने बच्चों को कम से कम मोटिवेट करने के लिए अब अर्नब को किसी और का उदाहरण देना नहीं, देना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग सोच सकते हैं। तो सोचो यार चीज़ों को और करो, और आप ही करोगे, और आप लोगों के अंदर है वो कैपेबिलिटी, बस आप लोग अपने आप पर ट्रस्ट नहीं करते हो, यहाँ पर थोड़ी गलती कर देते हो, ठीक है। UK एक ऐसा देश था जो कि था के मतलब है, अभी मैप में से खत्म नहीं हुआ है, पर जैसी खस्ता हालत चल रही है जल्दी मुझे लग रहा है कि INDIA ना UK को गुलाम बना लेगा। ये वही UK है जो कि लगभग 200 साल तक हमारे ऊपर रूल किया है, और आज की डेट में इतनी खस्ता हालत हो रखी है, पिछले कुछ टाइम में यहाँ पर अभी तीसरे प्राइम मिनिस्टर आने वाले हैं। अभी यहाँ पर जो प्राइम मिनिस्टर है, एक अच्छी बात मुझे ये लगी कि यहाँ पर एक अच्छी चीज़ ये है कि जो पर्टिकुलर जो कोई लीडर होता है ना, वो डिलीवर नहीं कर पाता है जो उसने प्रॉमिस किया है, तो वो कई बार खुद से ही छोड़कर निकल लेता है। जैसे यहाँ पर इनके द्वारा देखो, इनके द्वारा अपना अनाउंस कर दिया गया है, जो ट्रुस थी अभी नई पीएम बन के आई थी, कि उनके द्वारा जो बोला गया था जो मैंडेट, वो ये डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं। तो एक तरीके से पॉलिटिकल अकाउंटेबिलिटी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रही है कि जो बोला है वो कर नहीं पाए तो अपनी पोस्ट छोड़कर चले गए। तो ये सिस्टम आप लोग समझ सकते हैं। हमारे देश के जो पॉलिटिशियन थे उनके अंदर भी ऐसी चीज़ देखने को मिला करती थी जब नए नए पॉलिटिशियन आए थे देश में और देश आज़ाद हुआ था।
1950 के बाद में। पर लेकिन प्रेजेंट टाइम पर तो आप लोगों को पता है हमारे पॉलिटिशियन जो हैं वो एक अलग ही लेवल के शिकारी बन चुके हैं। मतलब खुद बोल बोल कर उसको उनको ये लगता है कि क्या बिगड़ रहा है, जनता को मतलब एक तरीके से अलग ही लेवल पर ट्रीट करने लगे हैं। कहीं ना कहीं मैं सब पॉलिटिशियन की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत सारे अच्छे भी हैं आज के डेट में भी जो दिल से काम करते हैं, सैल्यूट करने का मन करता है। पर लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जिनको तो ये मन करता है कि वो पॉलिटिक्स में आ ही क्यों, तो वो वाली चीज़ें भी है। पर लेकिन अगर बात करें यहाँ पर अभी एक ऐसी एक ऐसी डेमोक्रेसी जिसने दुनिया के ऊपर रूल किया है, वहां पर पिछले कुछ महीने में अभी आप लोगों को तीसरा प्राइम मिनिस्टर देखने को मिल रहा है। तीन महीने में हर महीने प्राइम मिनिस्टर बन रहा है। तो बोरिस जॉनसन साहब का लग रहा है कि फिर से उनका कमबैक होने वाला है। आखिर ये सारी दुर्घटना घटी कैसे? तो इस इंसिडेंट को अगर आप लोग बड़े ही प्यार से समझने की कोशिश करोगे तो आप लोगों को सारी चीजें, उन्हें कहते हैं कि एक पर्टिकुलर कोटेशन है, अगर आप लोगों ने सुना होगा यहाँ पर बेसिकली स्टीव जॉब्स साहब की, कनेक्टिंग द डॉट्स। जिंदगी में अगर आप लोग सक्सेस नहीं हो पा रहे ना, तो आप लोग मुड़कर देखो पीछे, आप लोगों को सारे पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर पॉइंट मिल जाएंगे कि ये ये रीजन थे जिसकी वजह से आप लोग अपनी जिंदगी में सिलेक्शन नहीं ले पाए। यहाँ पर भी आप लोग को जैसे ही देखने को मिलेगा। अभी अगर आप लोग इसको कनेक्ट करेंगे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा सबसे पहले जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आई दुनिया में वो थी कोविड नाइन्टीन। कोविड नाइन्टीन ने दुनिया को इस कदर बर्बाद किया कि आज तक भी वो उठ नहीं पा रहा है, ठीक है। उन्हें कहते हैं इस कदर वो तोड़ गए दिल हमारा कि हम आज तक भी अपने आप को संवार रहे हैं, ठीक है। वो वाली चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो वो दिल जो था यहाँ पर कोविड नाइन्टीन ने तोड़ा। अब जब कोविड नाइन्टीन दिल तोड़ के गया उस टाइम से लोग रिकवर करने की कोशिश कर ही रहे थे, तो उसकी वजह से अब तक भी प्रॉपर रिकवर नहीं कर पाए थे। रसिया और यूक्रेन की लड़ाई जो कि एक्सपेक्टेशन नहीं था कि इस लेवल पर पहुंचने वाली है, पर लेकिन आज की डेट में यूरोप के लिए काल बन चुकी है। काल, काल मतलब यूरोप की बर्बादी का रीजन। पिछले कुछ टाइम में यूरोप के अंदर जो लीडर है ना वो अपना मुंह छुपाते हुए घूम रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो महंगाई कम नहीं कर पा रहे हैं। वहां पर इलेक्ट्रिसिटी और गैस के प्राइस जो है वो इतने हाई हैं और यूरोप सर्वाइव नहीं कर सकता है, खासकर सर्दियों में बिना गैस और इलेक्ट्रिसिटी के बिना। क्यों? क्योंकि वहां पर उनको अपने घर जो है वो गर्म रखने होते हैं। इतनी ठंड वहां पर पड़ती है कि इंसान वहां पर बर्फ में जमकर मर जाएगा अगर वहां पर प्रॉपर गैस और इलेक्ट्रिसिटी नहीं रहेगी। और रसिया भी इस बात समझता था, इसलिए रसिया भी खेल गया कि तुम मेरे ऊपर नाचोगे तो मैं तुमको ऐसा कर दूंगा कि तुम पानी नहीं मांगोगे। तो वही चीजें देखने को मिली। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो है वो इतना हाई हो गया, इन्फ्लेशन इतना हाई देखने को मिल रहा है, लोगों को एक तरीके से इंप्लीमेंट की भी प्रॉब्लम झेलनी पड़ रही है वहां पर। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं जो यहाँ पर ये जो प्राइम मिनिस्टर थी इनको यहाँ पर लग रहा था कि ये इससे लोगों को नहीं बचा पाएंगे, तो इनको लगा अच्छी बात ये कि क्यों ना मैं अपने पोस्ट ही छोड़ दूं। तो इस तरीके की डिग्निटी भी यार सैल्यूट है यहाँ पर। नॉर्मली अगर इंसान जो बोले वो डिलीवर ना कर पाए तो वो अपनी गलती माने, बहुत से लोग जो हैं वो गलती नहीं मानते हैं। अभी यहाँ पर देखते हैं क्या कंडीशन निकल कर आती है। प्रेजेंट टाइम पर तो ये सिचुएशन है और रसिया और यूक्रेन की लड़ाई अभी रुक नहीं रही है और पुतिन साहब भी ये समझ रहे हैं और उसकी वजह से यहाँ पर सिचुएशन और ज़्यादा गहरी होती जा रही है। हमारी कंट्री में भी अभी एक, एक एडवाइजरी इशू की गई थी जिसमें यह बोला गया गवर्नमेंट के द्वारा कि अब आगे के लिए कोशिश करो कि वहां पर विजिट नहीं किया जाए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि अभी आने वाले टाइम में सिचुएशन जो है वो सुधरती हुई नजर आई नहीं रही किसी भी तरीके से।
तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो ये थी पूरी न्यूज़, आगे भी इसके बारे में न्यूज़ आएंगी कई सारी, उसके साथ में आप लोग कनेक्ट कर पाओगे अच्छे से, तो ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकी ऐसा नहीं कि ये UK में ही देखने को मिल रहा है, बहुत सारी अलग अलग कंट्री में अभी रिसेंटली इलेक्शन हो गए इसी महंगाई की वजह से, इसी अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से और इन्हीं सब रीजन की वजह से जिसमें पॉलिटिशियन जो है वो प्रॉपर अपना मैंडेट डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि वो चीज़ें जो उन्होंने बोली थी वो लोगों को प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं, तो उसकी वजह से ये सिचुएशन देखने को मिली, लोगों ने प्रोटेस्ट किया। अपने पड़ोसी देश में सेम कंडीशन श्रीलंका में आप लोगों को रिसेंटली अभी देखने को मिली, जिसमें वहां पर महंगाई और इन सब चीजों की वजह से देश छोड़कर भागे प्राइम मिनिस्टर। तो कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आगे अगर क्वेश्चन बने तो कम से कम आप लोग को आइडिया रहेगा कि इलेक्शन हो रहे हैं या फिर क्या हो रहा है, और फिर से यहां पर देखते हैं क्या सोल्यूशन निकल कर आता है, ठीक है। एक और छोटी सी न्यूज़, और हाँ फीडबैक जरूर दे दिया करो जब भी आप लोगों को लगता है कि वीडियो जैसी भी आप लोगों को लग रही है अच्छी या फिर बुरी। मैं ये कभी नहीं बोलता हूँ कि आप लोगों को वीडियो को लाइक करना है, मैं बोलता हूँ कि डिसलाइक करिए अगर पसंद नहीं आ रही है, पर फीडबैक जरूर दीजिए। फीडबैक होता है एक तरीका जो यूट्यूब को भी पता चलता है। यूट्यूब को कैसे पता चलेगा ये वीडियो अच्छी है? जब आप लोग लाइक करोगे, डिसलाइक करोगे, कमेंट करोगे, शेयर करोगे, चार तरीके होते हैं उसको इसका पता लगाने का। तो उससे आप लोग ये बता दिया करो कि वीडियो कैसी है, ठीक है। और इससे मुझे पता चलता रहता है कमेंट के थ्रू कि आप लोग किस तरीके से। अब कई सारे बच्चे ऐसे हैं जो रेगुलर कमेंट करते हैं, रेगुलर आंसर देते हैं, ठीक है। और मुझे उनका ये, इसीलिए तो मुझे पता रहता है, मैंने बोला ना बहुत सारे चले गए हैं अभी दीपावली सेलिब्रेट करने, क्योंकि मुझे पता रहता है कई सारे ऐसे थे जो रेगुलर आंसर दे रहे हैं, आंसर आने बंद हो जाते हैं, मुझे पता चलता है कि मौज मस्ती में आ गया इंसान, तो वहां से पता चलता रहता है। तो आप लोग पार्टिसिपेट किया करो, ठीक है। यहाँ पर विभा इनके द्वारा ये पूरा डिटेल में चीज़ें लिखी गई हैं, ये मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर शेयर करूंगा, ठीक है। आप लोग पढ़कर देखना कि आप लोगों को ये लगता है ना कि आपकी ही ज़िंदगी में प्रॉब्लम है, हर एक इंसान की ज़िंदगी में प्रॉब्लम है यार। आप लोगों को देखने को मिलेगा शादी का प्रेशर है यहाँ पर, उसके बाद भी पढ़ाई करनी है, और यहाँ पर अपना अभी इनके द्वारा जो UK PSC का प्रीलिम्स इनका क्लियर हो गया है और इनका अच्छा जो गया हुआ है प्रीलिम, प्रीलिम्स का पेपर यहाँ पर बीपीएससी का भी, तो उसके भी मेंस लिखने के चांसेस हैं यहाँ पर। तो इस तरीके से समझो यार, प्रॉब्लम सबकी लाइफ में है, पर फिर भी रिजल्ट यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं। और जैसे ही इनका ये रिजल्ट आया, फैमिली ने भी ट्रस्ट करना स्टार्ट कर दिया। और इनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ जैसा मेरे साथ राजस्थान पीसीएस में हुआ था। मैंने प्रीलिम्स दिया था, उसमें रिजल्ट नहीं आया, फिर लगभग एक से डेढ़ महीने बाद में फिर से रिजल्ट आया उसका, तो उसमें मेरा नाम आया था, ठीक है। <laughs> हालांकि बहुत कम टाइम बचा था उस टाइम पर मेंस वगैरह के लिए, पर सिचुएशन आप लोग समझ सकते हैं। तो वो चीज़ मुझे याद आ गई यहाँ पर। तो ऑल द बेस्ट डियर, मैं आशा करता हूँ कि नेक्स्ट मेल जो है वो आपका सिलेक्शन का है और अच्छे से दिल लगाकर पढ़ाई करना। अब यहाँ तक आ गई हो तो यार आगे भी रिजल्ट निकलेगा, ठीक है। टेंशन मत लेना, रिजल्ट कैसा भी हो, अच्छा और बुरा, पर अपनी कॉन्टिन्यूअस पढ़ाई आप लोगों को करते रहना है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये होती है, जो कॉन्टिन्यूटी में, जो कॉन्टिन्यूटी में लगा हुआ है ना यार, उस इंसान का कोई ना कोई रिजल्ट आता ही आता है। बस आप लोगों को अपनी वो कॉन्टिन्यूटी नहीं तोड़नी है, जिस दिन वो तोड़ दे दो फिर वहां से दिक्कतें होनी स्टार्ट हो जाती है।
और एक और छोटी सी बात यहाँ पर जो मुझे पर्सनली आप लोगों के साथ में शेयर करनी है, इन्होंने पहले कहीं पर अपनी कोचिंग ली, ठीक है, पर लेकिन वहाँ पर ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आया, तो फिर से आके इन्होंने क्या किया, सबसे पहले तो अपनी पॉलिटी कंप्लीट की, जो कि मैंने कंप्लीट आप लोगों की करा रखी है। सोचो एक बंदा कोचिंग ले रहा है और कोचिंग में वो चीज़ें उसको समझ में नहीं आ रही है, और फिर वो यहाँ पर आकर पॉलिटी अपनी कंप्लीट कर रहा है, ठीक है, यहाँ पर आकर वो अपना करंट अफेयर कंप्लीट कर रहा है। तो आप लोग ये समझ सकते हैं, तो क्वालिटी तो आप लोगों को देखने को मिल रही है ना चीज़ों की, इसीलिए ये रिजल्ट आ रहे हैं। तो थोड़ा सा ट्रस्ट मेरे ऊपर करो और मैक्सिमम ट्रस्ट आप लोग अपने ऊपर करो, रिजल्ट आप लोग का आएगा, बस लगे रहना है, ठीक है। और ये पॉलिटी की वीडियो जो भी बना रखी है ये सारी फ्री ऑफ कॉस्ट है, इनको शेयर कर दिया करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इनका फायदा उठा सकें, क्योंकि इतने मेहनत से पढ़ाने में दम लगता है और ये दम जो है वो प्यार से ही आ सकता है, किसी के प्यार में पढ़कर ही लोग इतनी मेहनत कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों के प्यार में पढ़ाऊँ, जिस तरीके से आप लोग मुझे इतना रेस्पेक्ट इतना प्यार देते हैं, तो ये दोनों तरफा है, तो ये दोनों तरफा प्यार ही इतनी मेहनत कराता है। इसीलिए यहाँ पर लोग कोचिंग के मटेरियल छोड़ छोड़ के भी यहाँ पर आकर अपनी चीज़ों को कंप्लीट करते हैं, क्योंकि उसके अंदर इतने प्यार से चीज़ें पढ़ाई गई हैं, ठीक है। तो इनको एंजॉय करो और दूसरे तक भी शेयर करना है, ओके, और फीडबैक जरूर दिया करो। मुझे हमेशा ऐसा लगता है यार इस दुनिया में ना हेल्थ से बड़ा धन पैसा कोई है नहीं है। एक इंसान जो है जिसकी हेल्थ सही है, मतलब उससे ज़्यादा खुशनसीब इंसान इस दुनिया में कोई है नहीं है। मैक्सिमम लोगों को कोई ना कोई बीमारी है। अगर मैं आप लोगों से पूछने लगूँ कि आप लोग कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तो हर एक इंसान को कोई ना कोई बीमारी देखने को मिल जाएगी। मैं खुद देख लो, कुछ दिनों तक अभी यहाँ पर आंखों पे, मतलब कुछ दिनों तक अब भी लगा हुआ है <laughs> चश्मा लगा हुआ है, ठीक है, और इसका नंबर जो है वो ऐसा नहीं कि फिक्स है, वो कई बार लगता है कि मुझे बढ़ने लगा है, ठीक है। <laughs> ऐसी ऐसी हरकतें देखने को मिलती है, क्योंकि कई बार चीज़ें ना इस तरीके से आप लोग देखते हैं कि बीमारियाँ कई बार ना आप लोग कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि आप लोग उसके ऊपर फोकस ही नहीं दे रहे, टाइम ही नहीं दे रहे उसको। तो इसलिए कहता हूँ कि हमेशा सबसे पहले हेल्थ का ध्यान रखो। तो मैं भी आंखों के ऊपर ध्यान देना स्टार्ट कर दूँ, पहले के कंपेयर में अब चीज़ें रुक गई हैं, वरना इतनी फ्रिक्वेंटली नंबर बढ़ रहा था, मुझे लग रहा था कि कुछ दिनों बाद ना कुछ और ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें थी, तो हमेशा हेल्थ का ध्यान रखो। तो बोला जा रहा है यहाँ पर वर्ल्ड हेल्थ समिट के बारे में, तो एक छोटी सी न्यूज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी जो कि रिसेंटली अभी कंक्लूड की गई world health summit. World health summit में सबसे जो इंपॉर्टेंट बात वो है वो अभी की जा रही है ग्लोबल हेल्थ के बारे में। ग्लोबल हेल्थ मतलब यानी कि एक तरीके से अब हम लोग ऐसा नहीं कर सकते कि मेरी हेल्थ का ध्यान रखूं मैं और आप लोगों की हेल्थ सही ना रहे तो मैं सर्वाइव कर पाऊंगा, नहीं। हम लोग एक समाज में रहते हैं, अगर मान लीजिए मुझे कोई बीमारी है और आप लोग मेरे से मिलने आ रहे हैं, तो आज की डेट में इतनी वायरल बीमारी है इस दुनिया में कि आसानी से वो आप लोगों को भी लग सकती हैं। तो इसीलिए मेरा हष्ट-पुष्ट रहना काफ़ी नहीं है, आप लोगों का भी हष्ट-पुष्ट रहना काफ़ी ज़रूरी है अगर हम लोग सब जो है वो हेल्दी रहना चाहते हैं, तो ये ज़रूरी है इसके ऊपर काम करना। इसीलिए कहता हूँ हमेशा अपनी हेल्थ का आप लोगों को ध्यान रखना है। अगर बात करें, ये किसी एक इंसान के बस की बात नहीं है। मतलब मैं सुबह को उठकर पानी पीता हूँ गुनगुना, मैं सुबह को उठकर एक्सरसाइज कर लेता हूँ, मैं सुबह को उठकर अपना एक प्रॉपर एक डाइट लेता हूँ, आप लोगों के लिए बैलेंस डाइट लेकर आता हूँ। तो ये मैं अपने लिए कर रहा हूँ, अपने हिसाब से कर रहा हूँ, पर लेकिन आप लोगों की जगह नहीं कर सकता कि आप लोगों की जगह मैं उठ जाऊँ, आप लोगों की जगह मैं पढ़ लूँ, आप लोगों को भी पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। तो एक इंसान के बस की बात नहीं है यहाँ पर। Politics, science, private sector, around the world, यहां पर सबको मिलकर काम करना पड़ेगा अगर अपने फ्यूचर को हेल्दी रखना चाहते हैं। और इसके बिना काम होने वाला है भी नहीं है, ये इसके बिना सॉल्यूशन आने वाला है भी नहीं है। ये आज से नहीं बात की जा रही है, बहुत पहले से मुहिम चली हुई है।
फर्स्ट टाइम यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ जो है वो को ऑर्गेनाइजर है यहाँ पर, वरना एनुअली यहाँ पर बर्लिन के अंदर आप लोगों को ये चीजें देखने को मिल रही हैं 2009 से, और अभी हम लोग बैठे हुए हैं 2022 में। तो यहाँ से आप लोग समझ सकते हैं, तो जरूरी है इन चीजों के ऊपर काम करना। अगर काम नहीं करेंगे, अभी कोरोना आ रहा है, कोरोना मोरोना टोरोना चोरोना पता नहीं क्या क्या चल रहे हैं, आगे और भी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो हेल्थ इज वेल्थ का कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा। और फिलहाल के टाइम पर खासकर यूरोप के अंदर में, वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर में, वो इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा जागरूक हो गए हैं। हमारे देश में लोगों ने मास्क पहनने बंद कर दिए हैं, बाहर निकलता हूँ तो बहुत रेयरली आप लोगों को मास्क देखने को मिलेगा, पर लेकिन अगर यूरोप के अंदर जाओगे तो आज भी लोग जो हैं वो मास्क यूज़ कर रहे हैं। तो ये आप लोग समझ सकते हैं। तो इसके ऊपर काम करना जरूरी है, अगर नहीं करेंगे तो दिक्कतें देखने को मिलेगी। अब इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पर, ये पर्टिकुलर जो इवेंट देखने को मिल रहा था इसकी एक थीम यहाँ पर रखी गई है, taking global health to next, एक न्यू लेवल पर लेकर जाने की बात की जा रही है। एक न्यू लेवल पर लेकर जाएंगे तो इसमें क्या रहेगा, साइंटिफिक डिसिप्लिन होना चाहिए, साइंस पॉलिटिक्स सोसाइटी सबको साथ मिलकर काम करना पड़ेगा। नेक्स्ट लेवल का मतलब ही यही होता है, किसी चीज को नेक्स्ट लेवल ले जाने की बात क्या है। मान लीजिए आप लोगों का परिवार है और आप लोगों को लग रहा है ये परिवार को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना है, वो कैसे जाएंगे? जब सारे पार्टिसिपेट करेंगे। एक अकेला इंसान कमाकर कुछ नहीं कर सकता है। सोचो अभी आप लोगों के फादर कमा रहे हैं घर में अकेले, ठीक है, इसके अलावा कोई कमाने वाला नहीं है। जैसे आप लोगों ने कमाना स्टार्ट किया तो एक तरीके से कितना मनोबल मिलेगा आप लोगों के फादर को, या फिर मदर कमा रही है अकेली, आप लोगों की मदर को कितना सपोर्ट मिलेगा, प्रोत्साहन मिलेगा। तो ये सारी चीजें सोचो तो सही, आप लोग के अंदर से आग आएगी निकल कर पढ़ने के लिए, पर आप लोग सोचते नहीं हो। तो सबको साथ में लेकर चलना है। तो जो पेंडेमिक है यहाँ पर उसकी वजह से दिक्कतें देखने को मिली, तो आगे भी आ सकता है महामारी कोरोना जैसी। पोलियो के बारे में बात की जा रही है, पोलियो को कैसे खत्म करना है, इसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिली। बच्चों को स्टार्टिंग में ही बर्बाद कर देता है ये पोलियो। हमारे देश में से हम लोग खत्म कर चुके हैं, ये बड़ी ही मेहनत का काम था और हम खुशनसीब हैं आज के डेट में ये बातें बोल पा रहे हैं। अफ्रीका में, पाकिस्तान में बहुत सारी ऐसी कंट्री हैं आज के डेट में भी जो ये प्रॉब्लम फेस कर रही है बहुत लार्ज स्केल पर। डिजिटल हेल्थ ये जरूरी है आज की डेट में, हर जगह डॉक्टर पहुंचाना पॉसिबल नहीं है। अभी मैं यहाँ पर बैठकर पढ़ा रहा हूँ, आप लोग इतने सारे बच्चे रेगुलर मेरे साथ में कनेक्ट हुए यहाँ पर, तो ये डिजिटल मीडियम की वजह से ही पॉसिबल हो पा रहा है। वरना किसी एक कमरे में बैठा होता कुछ बच्चों के साथ में, आप लोगों तक पता भी नहीं होता आप लोगों की वीर नाम का कोई इंसान इस धरती पर है भी क्या। तो ये है डिजिटल मीडियम का जिस फायदा, जिसकी वजह से इतने लार्ज स्केल पर आप लोग यहाँ पर कनेक्ट हो पाते हो। तो ये सारी चीज़ें डिजिटल मीडियम की वजह से जरूरी है। तो हेल्थ में भी हम लोग डिजिटल मीडियम को इसी तरीके से लेकर चल सकते हैं, ताकि उस इंसान तक भी चीज़ें पहुंच पाएं जिस इंसान तक चीज़ें नहीं पहुंच पा रही है। और यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज, सबका साथ सबका विकास वाली बात आ जाती है कि सबको साथ में लेकर चलना, जिस इंसान के पास में पैसा नहीं है उसको भी कम से कम हेल्थ की सर्विस प्रोवाइड कराना, क्योंकि जैसा मैंने आप लोगों को बताया था कि कई बार ऐसी सिचुएशन देखने को मिलती है कि इंसान के पास में पैसा नहीं है और वो दम तोड़ देता है, उसकी वजह से दिक्कतें निकल कर आती हैं। तो ये जरूरी है कि हम लोग काम करें, और इतना पैसा गवर्नमेंट के पास में नहीं है कि गवर्नमेंट सबके लिए सारी चीज़ें ला सके। हम लोगों को भी काम करना पड़ेगा अपने अपने लेवल पर। अगर जो भी अर्निंग आप लोग कर रहे हैं ना, उसका ओनली पाँच परसेंट मेरा मानना तो दस परसेंट है, पर अगर पाँच परसेंट भी आप लोग अपनी अर्निंग का किसी को दोगे ना, आप लोगों के अंदर में जो खुशी मिलेगी, इस धरती पर कोई और काम करने से वो खुशी नहीं मिलेगी, मैं गारंटी देता हूँ आप लोगों को लिख के इस बात की। तो कोशिश करो इन चीज़ों को शेयर करने की, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो हैं आप लोग भी खुद भी ज़िंदगी जी सको और दूसरे की भी हेल्प कर सको, ठीक है। तो ये सबमिट है, इसके बारे में याद रखिएगा। तो बर्लिन कहाँ पर है ये बताना, देखता हूँ किस किस को पता है बर्लिन। और जब बात करते हैं, आप लोगों को पता है हम लोग बात करते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के बारे में ये बताना है कि हेल्थ जो है वो कौन से नंबर पर रखा गया है, कौन सा गोल है हेल्थ, और एजुकेशन कौन सा गोल है, ये दोनों बताना। देखता हूं कौन कौन यहाँ पर इसके बारे में बता पाता है, ठीक है। तो ये बेसिक है। और वन हेल्थ जो वन वर्ल्ड के बारे में बात की जाती है, वहां पर तो जानवरों को भी साथ में लेकर चलने की बात की जा रही है, ताकि जूनोटिक जो बीमारी है जो जानवरों से इंसानों में फैलती है उनको कम से कम यहाँ पर रोका जा सके। तो ये भी सिचुएशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो कई सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, आप लोग इनके बारे में ध्यान रख सकते हैं और अपनी भी हेल्थ का साथ ही साथ में आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। डिफेंस के बारे में आर्टिकल जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है और खासकर यहां पर बात की जा रही है डिफेंस एक्सपो के बारे में। डिफेंस एक्सपो, देखिए अगर कोई भी चीज हम लोग ऐसा कुछ करते हैं ना, जैसे डिफेंस एक्सपो हो गया यहाँ पर, अभी रिसेंटली आप लोगों को ये गुजरात में देखने को मिल रहा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो डिफेंस एक्सपो यहाँ पर आप लोगों के सामने नजर आ रहा है, ये अभी फिलहाल के टाइम पर क्या दिखाने की कोशिश कर रहा है, ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि हम लोग किन चीजों में सक्षम हैं और कैसी ऐसी चीजें हैं जिन पर हम लोग आगे आकर फोकस देने वाले हैं, जिसके ऊपर जरूरी है यहाँ पर कि हम लोग प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में काम कर सकें। मतलब थोड़ा सा मैं आप लोगों को डिटेल में बताना चाहूंगा, तो यहाँ पर आप लोग इसको पर्टिकुलर आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ट्वेल्थ एडिशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये गांधीनगर के अंदर में। कुछ झलक आप लोगों को यहाँ पर इसकी अहमदाबाद के अंदर भी आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर ये डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा अनाउंस किया गया था। मेन याद रखिएगा गांधीनगर के अंदर है, होना तो ये मार्च में था, पर लेकिन रीजन अभी आप लोगों को देखने को मिल रहा है, बहुत सारे ऐसे रीजन हुए जिसकी वजह से इसको आगे पोस्टपोन कर दिया गया था। कोविड कोविड नाइन्टीन नहीं, सॉरी, ये रशिया और यूक्रेन यहाँ पर एक काफी बड़ा रीजन था, ठीक है। पाथ टू प्राइड, तो यहाँ पर ये फोकस देखने को मिलेगा आप लोगों का। कुछ बातें जो मैं आप लोगों को बताना चाह रहा हूं वो क्या है, पहले आप लोग वो सुनिए। आज की डेट में अगर आप लोग देखोगे हमारे देश में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, हम लोग मैक्सिमम चीज़ें जो हैं वो बाहर से खरीद कर लेकर आते हैं। यानी कि जो भी प्रॉब्लम है वो कुछ रशिया से खरीद रहे हैं, कुछ फ्रांस से खरीद रहे हैं, कुछ हम लोग UK से खरीद रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हम लोग आज के डेट में इसराइल से खरीद रहे हैं, तो ये यूएसए से खरीद रहे हैं। तो कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से हम लोग दूसरों के ऊपर काफ़ी लार्ज स्केल पर डिपेंडेंट है। तो अगर कल को हम लोग अपने ही देश में अगर चीज़ें बनाने स्टार्ट करें तो जो दुनिया भर का पैसा हम लोग खर्च करते हैं सामान को बाहर से लेकर आने में, वो हमारा खत्म हो जाएगा। सिपरी के द्वारा जो रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है उसमें यह बोला गया था कि सऊदी अरेबिया दुनिया में सबसे बड़ा डिफेंस इंपोर्टर है। क्यों? क्योंकि यमन के ऊपर लड़ाई करी तो दुनिया भर का पैसा चाहिए था उस टाइम पर, तो दुनिया भर की हरकतें देखने को मिली। यमन के ऊपर जो बम्बार्डमेंट की गई उसने इतने सारे लोगों को मतलब निपटाया और वहां पर बहुत सारे लोग तो गरीबी रेखा के नीचे चले गए। बहुत सारे लोग, अभी जब भी कोई रिपोर्ट आती है ना तो यमन का नाम one of the top country में आता है जो कि बर्बाद हो चुकी है। किसकी वजह से? सऊदी अरेबिया की। और कहां से? डिफेंस देखो यहाँ पर।
इतना सारा खर्चा किया जा रहा है। दूसरा INDIA है, हमारी मजबूरी है, एक साइड में पाकिस्तान देखने को मिलेगा, एक साइड में चाइना देखने को मिलेगा, दोनों नंगा डांस करते हैं हमारे सर पे आकर। तो हम लोगों को इनको कपड़े पहनाने के लिए डिफेंस जो है वो साथ में रखना पड़ता है, वरना ये एक तरीके से वो नहीं कहते कि शर्मो हया की सारी जो हदें पार कर देते हैं। तो ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलती है, तो इसी के ऊपर काम करना जरूरी यहाँ पर देखने को मिलता है। इजिप्ट, ऑस्ट्रेलिया और चाइना ये टॉप फाइव कंट्री हैं जो आज के डेट में डिफेंस में सबसे ज्यादा इंपोर्ट कर रही हैं। अगर बात करें यहाँ पर बेचने वालों में कौन है जो पैसा कमा रहे हैं, तुम खरीदो बेटा हम बेचेंगे। ये वो देश हैं जो नहीं चाहते दुनिया में शांति रहे, और इनमें सबसे बड़ा देश जो है वह US, जो कि चाहते ही नहीं है कभी दुनिया में शांति रहे। रसिया और यूक्रेन की जो लड़ाई हुई है उसमें आप लोगों को मैक्सिमम हाथ देखने को मिलेगा इस इंसान का, मतलब उकसा कर यहां पर उसको आगे बढ़ा दिया, और जैसे ही वो आगे बढ़े फिर यहां पर बोल दिया कि अब क्या ही कर ले, बस हम, तुम हथियार खरीदते रहो हमसे, हम वो देते रहेंगे, ठीक है। ये समझ सकते हैं आप लोग। 36% दुनिया में ये अपना हथियार सप्लाई कर रहे हैं, इसलिए जहां भी कोई लड़ाई देखने को मिलेगी ना वहां टांग अड़ाता हुआ आप लोगों को US से नजर आएगा, यानी कि किसी के फायदे के बारे में नहीं, सबके नुकसान के बारे में सोचता हुआ ये नजर आता है। रसिया आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर, ये मैक्सिमम फ्रेंडली लोगों के साथ में अपना व्यवहार अच्छा रखता है, ये ऐसा नहीं कि लड़ाई में ज़्यादा घुसना चाहते हैं, पर हाँ कहीं ना कहीं आप लोगों को इसका भी हाथ देखने को मिलेगा जहां लड़ाई होती है। ये दोनों यमदूत की तरीके से वहां पर आप लोगों को नजर आएंगे। क्यों? क्योंकि इनको फायदा तभी होगा अगर वो लड़ाई चलती रहे, और ये कोशिश करते हैं कि वो लड़ाई चलती रहे। अफगानिस्तान की लड़ाई में रसिया और यूएसए का हाथ देखने को मिलेगा आप लोगों को। सीरिया के अंदर आप लोग जाओगे वहां पर भी रसिया और यूएसए का हाथ आप लोगों को देखने को मिलेगा। हिस्ट्री जहां जहां उठाकर देखोगे ना, जहां लड़ाई जो है लंबी चली है वहां पर ये दोनों आप लोगों को नजर आएंगे। इससे आप लोग समझ सकते हैं। ये बैकग्राउंड में बैकग्राउंड म्यूजिक नहीं देते थ्री इडियट मूवी में कि मैं प्रपोज करता हूं तो बैकग्राउंड म्यूजिक देना, ये वो बैकग्राउंड म्यूजिक है ताकि वहां पर काम जो है वो चलता रहे। तो ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। फ्रांस देखने को मिलेगा, फिर जर्मनी। चाइना की मुझे यहाँ पर एक अच्छी बात लगी जो अप्रिशिएट करने लायक भी है, ये जितने नंबर पर खरीदने वाले हैं उतने ही नंबर पर बेचने वाले भी हैं, और खरीदने वाले कम हैं और बेचने वाले यहाँ पर ये ज़्यादा हैं। तो INDIA जो है वो यहाँ पर इसी पोजीशन में आना चाहता है, अगर दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा खरीद रहे हैं तो दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा बेचने वाले भी बने, और उसी चीज़ में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। अभी कई सारे देश हैं जिनमें से एक काफ़ी इंपॉर्टेंट है फिलीपीन, जिसको हम लोगों ने ब्रह्मोस अभी यहाँ पर बेचा। ऐसे ही आने वाले टाइम में और कई सारी कंट्री यहाँ पर बोल रही हैं, वियतनाम और भी कई सारी कंट्री यहाँ पर, जिससे कि आने वाले टाइम में हमारा डिफेंस का जो एक्सपोर्ट है वो आप लोगों को बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो इसलिए यहाँ पर ये ऐसे डिफेंस एक्सपोर्ट टाइप में हम लोग यहाँ पर इवेंट ये एक तरीके से कंडक्ट कराते हैं ताकि ये चीजें लोगों को पता चले। तो ये आप लोगों को यहाँ पर अभी देखने को मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात क्या होगी यहाँ पर, आत्मनिर्भर भारत बनाने की ओर भी आप लोगों को ये कदम हमारा नजर आएगा, और हमारे देश की सिक्योरिटी भी एक तरीके से हमारे हाथ में रहेगी। कल को चलकर कोई सिस्टम हम लोग बाहर से खरीद कर लेकर आए, एक लड़ाकू जहाज या फिर कोई मिसाइल हम लोगों ने बाहर से खरीद ली, ताकतवर थी बहुत ज़्यादा वो मिसाइल, और मान लीजिए हम लोगों ने खरीद ली यूएसए से, यूएसए ने हमको बेच भी दी वो चीज़ें। अब आप लोगों को ये देखने को मिलेगा यूएसए ने वो चीज़ें हम लोग को बेच दी, पर इसकी कोई गारंटी नहीं है कि वो हमको ही ये चीज़ें बेच रहा है। सेम चीज़ जो है उसने चाइना को बेच दी, सेम चीज़ जो है उसने पाकिस्तान को बेच दी। अब हमारी और उनके डिफेंस में क्या डिफरेंस रह गया? वही पावरफुल वेपन उनके पास में, वही हमारे पास में, तो हरा तो उस तरीके से पाएंगे नहीं। तो इसलिए अपने पास में जो वेपन है अगर वो हम लोग खुद से बना लेते हैं तो हमारी खुद की जो तलवार है वो कितनी धारदार है ये हमारे ऊपर डिपेंड करेगी, ये कोई और नहीं कि वो धार लगा के देगा उसमें। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो डोमेस्टिक डिफेंस इंडस्ट्री बढ़ रही है, मेक इन INDIA और मेक फॉर वर्ल्ड, ये एम यहां पर लेकर चल रही है। यानी कि अपने लिए नहीं, अपने लिए तो काम ही कर रहे हैं, दुनिया के लिए बना रहे हैं, क्योंकि दुनिया में हम लोग बेचना चाहते हैं। और इसी तरीके से फर्स्ट एवर एडिशन यहाँ पर एक्सक्लूसिवली फॉर इंडियन कंपनी आप लोगों को देखने को मिल रहा है, जिसमें थीम रखी गई है पाथ टू प्राइड। तो डिफेंस मिनिस्ट्री का ये आप लोगों को एक, एक माइंड ब्लोइंग आप लोगों को ये सिस्टम देखने को मिल रहा है, जिसमें हम लोग इस तरीके से काम कर पा रहे हैं। और एक और सबसे इंटरेस्टिंग चीज जो मैं आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूंगा, इस पर्टिकुलर इवेंट में अफ्रीका का पार्टिसिपेशन काफी शानदार देखने को मिलता है। अफ्रीका कॉन्टिनेंट से इंडिया अफ्रीका डिफेंस डायलॉग ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है। और यहाँ पर ये सेकंड एडिशन देखने को मिलेगा, जिसमें 53 यानी कि तिरपन अफ्रीकन कंट्री जो है वो यहाँ पर पार्टिसिपेट करती हैं, उनको ये सपोर्ट प्रोवाइड कराया जाता है इंडिया की साइड से। तो इंडिया अफ्रीका ये स्ट्रेटेजिक सिनर्जी में काम कर रहे हैं ताकि डिफेंस और सिक्योरिटी में दोनों साथ में यहाँ पर चल सके। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। और इंडियन ओशन के पास में जो जो भी है ना, ये कहीं ना कहीं इंडिया उसके साथ में अच्छी इंगेजमेंट रखने की कोशिश करता है ताकि शांति बनाए रखी जा सके। उसी के लिए हमारा एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट है जिसको हम लोग इंडियन ओशियन रीजन के बारे में बात करते हैं, यहाँ पर किस तरीके से इसको लेकर चलना है। और उसमें भी हम लोग कॉन्क्लेव कर रहे हैं जिसमें लगभग 40 कंट्री के करीब जो है वो एक तरीके से आप लोगों को यहाँ पर मिलिट्री हार्डवेयर सप्लाई किए जाएंगे आने वाले टाइम में। तो ये क्या है, ये है हमारा आने वाले टाइम में काम करने का तरीका। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में कई सारे चेंज किए गए थे ना, याद है आप लोगों को भी, तो वो सारे चेंज इसीलिए किए गए थे ताकि इन चीज़ों के ऊपर हम लोग फोकस दे सकें और आत्मनिर्भर बने, तो आने वाले टाइम में हम लोग एक दूसरे से सपोर्ट सपोर्ट भी प्रोवाइड करा सकें सामने वाले को, ठीक है। तो इसके चलते अगर बात करें क्या क्या काम किया हम लोगों ने डिफेंस के फील्ड में, अगर कोई आप लोगों से पूछे क्या कोई काम हम लोगों ने ऐसा किया है, तो डिफेंस सेक्टर में रिफॉर्म के अंदर आत्मनिर्भर भारत में हम लोगों ने 49% से एफडीआई जो है वो 74% हम लोगों ने कर दी। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट में जो टाइम बाउंड डिफेंस प्रोक्योरमेंट के बारे में और फास्टर डिसीजन, हमको किसी से कोई टैंक खरीदने है, कोई मिसाइल खरीदनी है, पहले भाई साहब सोचते रहते थे, उसको खरीदते नहीं थे, अभी झट मंगनी और पट बिहा वाली बातें आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिसके ऊपर यहां पर काम चल रहा है, तो याद रखिएगा। रिडक्शन इन डिफेंस इंपोर्ट ये काफी ज्यादा जरूरी है, सेपरेट बजट ला दिया, डोमेस्टिक अपनी कंट्री में हम लोग काम करेंगे, अपनी खुद की कंपनी में बनवाओ ना, टाटा बना रहा है कई सारी चीजें उससे प्रोक्योर कर रहे हैं, अपनी खुद की कंपनी से बनवा रहे हैं भाई साहब अपने ही देश के अंदर में। और इसी के साथ में यहाँ पर हम लोग चाह रहे हैं ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड में कॉर्पोरेटाइजेशन किया जा सके, यानी कॉर्पोरेट वर्ल्ड को इसके अंदर डाला जा सके, अपने ही देश में हम लोग अपनी चीज़ें बनाएं और अपनी चीज़ों को मजे लें। आप लोगों ने सुना होगा अपने हाथों का बनाया हुआ खाना ना बड़ा स्वादिष्ट लगता है, भले ही कितना उसमें मिर्ची और नमक ऊपर नीचे क्यों ना हो जाए, ठीक है। तो ये आप लोग समझ सकते हैं। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि अपने हिसाब से हम लोग करनी चाहिए, और ये तब होगा जब हम लोग चीज़ों को ढंग से लेकर चलेंगे, अपने आप को फोकस देकर चलेंगे इन चीज़ों के लिए, है कि नहीं बताओ आप लोग। डिफेंस के बारे में अगर बात करूं तो यहां पर आप लोगों के लिए क्वेश्चन पूछा गया UPSC के द्वारा 2021 में, नया नया ताजा ताजा क्वेश्चन पूछा गया। आप लोगों को पता है एस फोर हंड्रेड सिस्टम के बारे में हम लोगों ने रशिया से खरीदा, इसी के ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया यहाँ पर, अकेले के ऊपर नहीं, कंपेयर करने के लिए पूछ लिया कि एस फोर हंड्रेड जो एयर डिफेंस सिस्टम है, यानी कि हवा से हवा में अगर कोई हमको मार करने आ रहा है तो हम लोग उसको हवाई हवा में हवाई कर देंगे, तो उसके ऊपर ये अवेलेबल सिस्टम आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो बोला जा रहा है जो टेक्निकली सुपीरियर है to any other system presently available. हमारा एस एस फोर हंड्रेड सिस्टम हो गया। ऐसे ही यहाँ पर थर्ड आप लोगों को देखने को मिलेगा, किसका है, ये यूएसए का है। फुल फॉर्म बताओ जरा इसकी। सेम सिस्टम मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था, किसका, इसराइल का। बताओ जरा उसका नाम, ये आयरन से नाम है, आयरन कुछ आगे लगा है, आगे भी कुछ है, बताइए। <laughs> तो ये मैच करने के लिए भी आप लोगों से पूछ लिया जाता है, तो उनको कंपेयर कर कर आप लोग यहां पर बता सकते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी आप लोगों से डिफेंस के मामले में जब आप लोग बात करेंगे, आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो इसलिए टॉपिक को तैयार करने की तरीके से इस तरीके से करना है, ताकि अगर कोई आप लोगों से क्वेश्चन पूछे तो आप लोग कंफ्यूज आने वहां पर, ठीक है। एक ऐसा ही क्वेश्चन पूछने की कोशिश करूंगा जिसमें आप लोगों को आंसर देना है। यहाँ पर यह है पर्टिकुलर आप लोगों के सामने क्वेश्चन। बात की जा रही है डिफेंस एक्सपो के बारे में और करेक्ट स्टेटमेंट आप लोगों को बतानी है। देखिए जब किसी टॉपिक को तैयार करते हैं ना, तो आप लोग उससे उसका टॉपिक का करंट देख लिया, उसका बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन देख लिया, फिर आंसर राइटिंग का क्वेश्चन देख लिया, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन देख लिया। ये ऐसी चीजें अगर टॉपिक को तैयार करना है तो इस तरीके से करना है ताकि किसी भी लेवल पर क्वेश्चन बने अब छूटेगा नहीं, ठीक है। तो डिफेंस एक्सपो के बारे में बात की जा रही है तो फ्लैगशिप ये यहाँ पर बायनल इवेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का, जो कि आप लोगों के सामने, जिसमें लैंड, नेवल, एयर, तो यहाँ पर एक तरीके से होम सिक्योरिटी के ऊपर एक तरीके से फोकस किया जाता है। अपने ही देश में चीजों को शोकेस करने की कोशिश की जाती है, किसके द्वारा, रक्षा मंत्रालय के द्वारा, ठीक है। डिफेंस एक्सपो जो है 2022 का, ये फर्स्ट एवर है जहां पर आप लोगों को फोर वेन्यू फॉर्मेट आप लोगों को देखने को मिल रहा है। इंगेज किया जा रहा है पब्लिक को, इंस्पायर किया जा रहा है ज्वाइन करने के लिए एरोस्पेस और डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है और थीम है पाथ टू प्राइड। तो सही आंसर क्या है यहाँ पर अगर बात की जाए तो ये A B C F D. Video को पॉज कर कर आंसर दो, सही आंसर देखता हूँ कौन कौन देता है। सही आंसर है डी, यानी कि सारे के सारे सही आंसर है। मैच कर लेना अगर आप लोग यहाँ पर देखें, सारी की सारी चीजें आप लोगों के सामने यहाँ पर है ताकि अच्छे से आप लोग कनेक्ट कर सको। तो चीजों को इस तरीके से चीजें तैयार करनी है ताकि कोई भी चीज जो है वो पीछे ना छूटे, ठीक है। तो बताना कैसा लगा, कुछ भी एक्स्ट्रा देखिए जो टॉपिक आप लोगों में पढ़ाता हूँ ना, आप लोगों को लगता है कि आप लोग भी उसमें कुछ ऐड कर सकते हैं, तो उस टॉपिक का नाम लिखकर आप लोग उसमें ऐड कर दिया करें कि सर ये भी पॉइंट हम लोग इसमें ऐड कर सकते हैं। मतलब मैं जो पढ़ाता हूँ उसमें भी आप लोग एडिशन कर सकते हैं। और ऐसा ही आप लोगों को कब करना है, जब आप लोग आंसर राइटिंग करेंगे। मतलब क्या है, मतलब यहाँ पर यह है कि जब भी आप लोग आंसर राइटिंग करते हैं, एक सेकेंड, ये तो यहाँ पर आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं जाकर, E S L V जो Study Lover Veer ऑफिशियल के नाम से पेज है आप लोगों का, ये बेसिकली उसका टेलीग्राम का, यहाँ से आप लोग कर लेना। आंसर राइटिंग में जब आप लोग जाएंगे ना तो वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे बहुत सारे बच्चे रेगुलरली आंसर लिख रहे हैं बहुत अच्छे से, तो आप लोग वहां पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं काफी अच्छे से। आप लोग एक दूसरे का आंसर रिव्यू कर सकते हैं। ये देखो इतने सारे बच्चे रेगुलर आंसर लिख रहे हैं। डेली दो से तीन क्वेश्चन रहते हैं, अगर आप लोग एक एटलीस्ट वन क्वेश्चन भी आप लोग लिख लोगे ना, कम से कम आप लोग प्रैक्टिस में रहोगे, तो इतना आप लोग जरूर करना है। SLV पीडिया, यहाँ से जाकर आप लोग नोट्स देख सकते हैं, बहुत सारे यहाँ पर पोस्ट किए जाते हैं जो कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा पहुंचाएंगे, ठीक है। तो इसको भी आप लोग अपना पार्ट बना लीजिए, ये चलता फिरता विकीपीडिया हो जाएगा आप लोगों का। लगभग अभी 47,000 लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं और ये ज़्यादा लंबा समय नहीं हुआ, लगभग दो ढाई महीने के अंदर अंदर इतने सारे लोग यहाँ पर जुड़ गए हैं। तो आप लोग भी यहाँ पर इसका पार्ट बन सकते हैं। तीनों के तीनों ग्रुप फ्री ऑफ कॉस्ट है, अच्छे से इनको एंजॉय कीजिए और एक दूसरे की हेल्प कीजिए और आंसर जरूर रिव्यू करना है एक दूसरे का, ठीक है। I hope कि आप लोग समझोगे और अच्छे से एंजॉय करोगे चीज़ों को। अवार्ड के बारे में आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लिया जाए या कई बार कई सारी किताबों के बारे में आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो उसी किताब से पूछा जाएगा, या तो कोई किताब बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी में है या फिर वो किताब को कोई अवार्ड मिला है, उसी से क्वेश्चन आप लोगों का बनेगा। तो श्रीलंका के जो ऑथर हैं यहाँ पर उनको ये अवार्ड मिला है और खासकर श्रीलंका आप लोग समझते हैं कैसी सिचुएशन से अभी गूंज रहा, एक जूझ रहा था और उसको यहाँ पर ये अवार्ड मिला है, तो ये बड़ी बात है। तो नाम पता होना चाहिए आप लोगों को तो अवार्ड के बारे में अगर कोई पूछे तो, ठीक है। यहाँ पर बात की जा रही है श्रीलंका के ऑथर जिनका नाम है यहाँ पर सेहन करुणा करुणातिलका, ठीक है। तो इनको ये अवार्ड मिला है। एक पर्टिकुलर किताब याद रखेगा, नोवेल है इनका ये, the seven moons of Maali Almeida, ठीक है। तो ये इनका है basically about the dead war, जो यहाँ पर यहाँ पर ये इनके द्वारा जो लिखा गया है, तो उसके बारे में यहाँ पर चीजें लिखी गई हैं, क्योंकि श्रीलंका भी बहुत सारी प्रॉब्लम से एक तरीके से ना गुजर आगे निकला है। तो जो आप लोगों को आज के डेट में श्रीलंका दिखाई देता है ना, एक टाइम पर यहाँ पर भी गृह युद्ध चल रहा था, एलटीटीए वॉर के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, कई बार मैं ही बता चुका हूँ। फिर कभी यहाँ पर टॉपिक आएगा उसके बारे में फिर से हम लोग देख लेंगे। तो ये सारी चीजें हल्का सा आप लोग इसके बारे में याद रख सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा अवार्ड के बारे में आप लोगों से कोई पूछ बैठे तो बुकर प्राइज जो है यहाँ पर ये वर्ल्ड लीडिंग एक लिटरेरी अवार्ड आप लोगों को देखने को मिलता है, जो कि आप लोगों के सामने यहाँ पर ये यहाँ पर फाउंड किया गया था UK में 1969 में, ठीक है। तो ये यहाँ पर बेसिकली पर्टिकुलर किताब को देता है जो कि सस्टेन एक बेस्ट जो इंग्लिश में रिटर्न जो जो भी यहाँ पर किताब रहती है, ठीक है। तो यहाँ पर नॉर्मली ये उसको यहाँ पर दिया जाता है। तो इसी तरीके से यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलता है। तो कब कब स्टार्ट किया गया और किसके द्वारा स्टार्ट किया गया, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। तो UK और आयरलैंड के पब्लिशर जो हैं वो यहाँ पर इसको पब्लिश करते हैं। तो इसके बारे में बेसिक चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है, जो कि आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाए छोटा सा, तो पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट बात क्या है यहाँ पर जो मैंने आप लोगों से डिस्कस की थी, Geetanjali Shree tomb of sand, तो ये आप लोगों को बताया था मैंने, इसके बारे में याद रखिएगा। फर्स्ट इंडियन ऑथर जो कि इंटरनेशनल बुकर प्राइज आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिला था इस पर्टिकुलर कैटेगरी से, तो आप लोग समझ सकते हैं यहाँ पर। तो ये काफी इंपॉर्टेंट था, इनके बारे में भी आप लोग याद रखिए। किताब का नाम टॉम्ब ऑफ सैंड था यहाँ पर, जो आप लोगों को पता होना चाहिए। और जीता किनके द्वारा गया, ये गीतांजलि श्री के द्वारा, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। इंडियन विनर कहाँ है यहाँ पर, 1997 में Arundhati Roy, the god of small thing. 2006 में यहाँ पर ये आप लोगों को किरण देसाई, ठीक है, द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस।
इसी के साथ में यहाँ पर अरविंद द व्हाइट टाइगर। तो ये कुछ ऐसी पर्सनैलिटी हैं और ये कुछ ऐसी किताबें हैं जिनका नाम आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। ये मैन बुकर प्राइज जो है अवार्ड गिवन दिया था best novel written originally in English, ठीक है, ये आप लोगों को देखने को मिलता है। तो यहाँ पर समझ सकते हैं, पर लेकिन यहाँ पर कई सारे ट्रांसलेटेड भी अभी यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं जो कि आप लोगों के सामने है। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो पूछी जा सकती हैं, याद रखिएगा। ये एक क्वेश्चन भी है, देखता हूँ कौन कौन से आंसर देता है। बात की जा रही है बुकर प्राइज के बारे में, बोला जा रहा है कि वर्ल्ड लीडिंग लिटरेरी अवार्ड है यहाँ पर सिंगल वर्क ऑफ फिक्शन, ये फाउंड किया गया था 1969 में। और देखिए आप लोग ना अगर हिंदी में अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो आप लोग वीडियो को पॉज कर सकते हैं, इसलिए हिंदी और इंग्लिश दोनों यहाँ पर दी जाती है, ठीक है। कई सारे बच्चे बोल रहे हैं सर पीपीटी को हिंदी में भी प्रोवाइड करा दिया करो, इसके लिए जल्दी ही आप लोगों को चीज़ें देखने को मिलेगी, टेंशन मत लो, इसके ऊपर भी काम स्टार्ट कर दिया है, आप लोगों को जल्दी ही आने वाले टाइम में ये चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है। थोड़ा थोड़ा सा तो आप लोग देख ही सकते हैं, मतलब जहाँ जहाँ कई जगह आप लोगों को हिंदी देखने को मिलती है, और भी इसके ऊपर काम किया जाएगा, पर लेकिन यार उसमें ना फिर थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। तो थोड़ा टाइम दो मुझे, तो चीज़ें आराम आराम से करें, क्योंकि हिंदी वाले बहुत सारे बच्चे हैं जो कि यहाँ पर ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। एटलीस्ट आप लोगों को पीपीटी तो हिंदी में कम से कम मिली जाया करेगी पीडीएफ, ठीक है। तो वो आप लोग मतलब कम से कम रिविजन करो तो आप लोगों को दिक्कत ना देखने को मिले, ठीक है। तो उसके ऊपर काम करते हैं, ओके, टेंशन मत लेना। बात की जा रही है जो विनिंग बुक है उसके बारे में बात की जाए तो यहाँ, और हाँ सर पे मत चढ़ जाना एकदम, सर बोला था कि आज ही कर दो आज ही कर दो, ठीक है, थोड़ा सा टाइम टाइम दो। <laughs> कभी कल मेरे ऊपर है, कल, कल से बिल्कुल आगे बिल्कुल लट लेके सर पे मैंने बोला था कर क्यों नहीं रहे हो, बोला था कर क्यों नहीं रहे, इसीलिए बोल रहा हूँ, ठीक है। और ऐसा नहीं कि हर एक चीज़, मान लीजिए कोई ऐसी पिक्चर रहेगी जो इंग्लिश में लिखी है तो वो तो कुछ कर ही नहीं सकता, जो इंग्लिश में ये चीज़ें लिखी हुई हैं इनको हिंदी में कन्वर्ट किया जा सकता है। कोई पिक्चर अगर इंग्लिश में है तो यार उसका तो कुछ कर ही नहीं पाऊंगा ना, ठीक है। तो ये वाली चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल जाया करेंगी, ओके। तो इतना कम से कम किया जाएगा कि आप लोग जब पढ़ने बैठोगे तो आप लोगों को दिक्कत नहीं रहेगी। पर एक रिक्वेस्ट मैं आप लोगों से करना चाहता हूँ, इंग्लिश को लेकर हवा मत बनाओ, क्योंकि इंग्लिश को अगर साथ में लेकर नहीं चलोगे तो बहुत सारी दिक्कत फिर आगे चलकर एडमिनिस्ट्रेशन में भी आप लोगों को लगेगी। तो इसलिए कोशिश करो कि इनको अपना पार्ट बनाओ लाइफ का, ठीक है। तो बात की जा रही है इसके बारे में, तो ये तीसरी स्टेटमेंट है आप लोगों के सामने, कौन सी सही है वीडियो को पॉज कर कर आंसर दो और आंसर आप लोगों के सामने आगे आएगा, फिर आंसर यहाँ पर बी, ठीक है। तो यह आंसर मैच कर लो आप लोग इसको, ताकि कोई भी दिक्कत आप लोगों को नहीं देखने को मिले, ओके। तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए यहाँ पर, ये इसको पढ़ोगे यहाँ पर तो आप लोगों को समझ में आएगा, यहाँ पर ओनली लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये शब्द यहाँ पर गलत हो गया और यहाँ पर आंसर आप लोगों के सामने है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गई। तो इस तरीके से चीज़ों को तैयार करो ताकि सारी चीज़ें प्रॉपर वे में, सिस्टमेटिक वे में चलती रहे और कोई कंफ्यूजन न रहे, ओके। तो बताना कौन कौन सा, कम से कम ये किताबें जरूर याद रखना, ठीक है। दोस्तों इंसान गरीब पैदा होता है ये उसके हाथ में है ही नहीं है, वो किस घर में पैदा होगा, उसके भाई बहन कौन होंगे, उसके माँ बाप कौन होंगे, इसमें से कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आप लोग अपने आप से डिसाइड कर सकते हैं। पर लेकिन जैसे ही आप लोग पैदा होते हैं, इस धरती पर आते हैं, तो आराम आराम से कुछ कुछ चीज़ें आप लोगों के हाथ में आना स्टार्ट हो जाती है। यानी कि जैसे आप लोग आगे बढ़ेंगे तो आप लोग क्या पढ़ना चाहते हैं ज़िंदगी में वो आप लोग डिसाइड कर सकते हैं, क्या खेलना चाहते हैं, आपके दोस्त कैसे हों, आपका हम सफ़र कैसा हो, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं ज़िंदगी में कितने कितने बच्चे आप लोगों को चाहिए, या फिर ये बोल सकता हूँ ज़िंदगी में कितने बीवी बच्चे आप लोगों को चाहिए, ठीक है। यानी कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि इंसान सारी चीज़ें ये खुद से डिसाइड कर सकता है जैसे वो इस धरती पर पैदा होता है, पर उससे पहले वो उसके हाथ में नहीं होता। इसलिए कहते हैं कि गरीब पैदा होना आपके हाथ में नहीं है, पर लेकिन अगर आप लोग गरीब ही मर जाते हैं तो ये बिल्कुल आपके हाथ में था और आपने ज़िंदगी में कुछ ढंग का अचीव नहीं किया। आखिर क्यों डिस्कस कर रहा हूँ ये बातें? क्योंकि गरीबी के बारे में बहुत सारी अभी आर्टिकल आ रहे हैं। एक तो कोविड नाइन्टीन के चलते बहुत सारी दिक्कत देखने को मिली थी कि गरीबी के चलते यहाँ पर, मतलब कोविड नाइन्टीन के चलते गरीबी जो है और नेक्स्ट लेवल पर पहुँच गई। पर लेकिन हमारे लिए कुछ अच्छी बात है, यहाँ पर बोला गया कि लगभग 41.5 करोड़ इंडियन जो है वो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी से बाहर निकल गए, जो यहाँ पर 2005 से अगर डेटा के बारे में हम लोग बात करें तो ये जो आर्टिकल है, इस आर्टिकल के साथ में मैं वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट वाला एक आर्टिकल भी आप लोगों से डिस्कस करूंगा और इसी के साथ में दो क्वेश्चन होंगे। एक तो इस आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन अक्सर आप लोगों से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और कोई इंटरव्यू में भी आप लोगों से पूछ सकता है कि हमारे देश में ग्रोथ तो बड़ी अच्छी देखने को मिलती है, जीडीपी में भी ये भी बताया अभी कुछ दिनों पहले आईएमएफ के द्वारा ही बोला गया कि हमारी कंट्री की जो ग्रोथ है वो दुनिया के एक नहीं कहते कि एक अंधेरी दुनिया में एक सितारा है, ऐसी हमारी ग्रोथ देखने को मिल रही है। पर लेकिन इस ग्रोथ में क्या रियलिटी हमारी कंट्री की जो जनता है उसको फायदा पहुंच पा रहा है? यानी कि ये जो ग्रोथ है ये एक तरीके से ऐसी लग रही है कि इल्यूसिव, यानी कि मायावी है कि दिखाने के दांत कुछ और हैं और खाने के दांत कुछ और है हाथी के, ऐसा कुछ फील होता है क्योंकि गरीबी जो है वो मिट ही नहीं पाती है। तो उसके ऊपर ये एक अच्छा सा प्यारा सा क्वेश्चन है जो कि आप लोग अटेम्प्ट करिएगा और अच्छे से जितना अटेम्प्ट करेंगे उतना ही चीज़ें आप लोगों की प्रैक्टिस में आएगी। आप लोग सोचो, अभी बैठकर आप लोगों ने अपने कमरे में इस पर्टिकुलर जो क्वेश्चन के बारे में सोच लिया, अब ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया तो आप लोग कितने आसानी से उसको अटेम्प्ट कर पाओगे। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी आप लोग उसके बारे में सोच चुके हो, उसके बारे में लिख चुके हो। इसी को प्रैक्टिस बोलते हैं और यही इंसान को परफेक्ट बनाती है। ठीक है, अभी बोला क्या जा रहा है? अभी बोला यह जा रहा है कि हमारे देश में बेसिकली क्या देखने को मिल रहा है कि 2005 से लेके 6 से लेके 2005 6 से 19 से लेके 21 तक का अगर ये प्रॉपर डेटा देखेंगे तो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी जो है वो हमारे देश में काफ़ी कम हो गई है। यानी कि पिछले 15 सालों में हम लोग मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी से जो है काफ़ी हद तक बाहर निकले हैं। ये जो पर्टिकुलर ड्यूरेशन आप लोगों को देखने को मिल रही है, इस पर्टिकुलर ड्यूरेशन में जब चीज़ों को काउंट किया जाता है तो ये माना जाता है कि लगभग 1.2 बिलियन पॉपुलेशन, यानी कि आप लोग मोटे मोटे तौर पर यहाँ पर बोल सकते हैं कि 120 करोड़, 1 करोड़ लोग पता है कितने होते हैं, 120 करोड़ लोगों की बात की जा रही है, वो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी के शिकार हैं दुनिया के अंदर में। और उनमें से लगभग आप लोगों को देखने को मिलेंगे हाफ, यानी कि लगभग 60 करोड़ लोग तो ऐसे हैं जिनको एक टाइम का खाना भी नहीं मिल पाता है, जैसे तैसे उनकी ज़िंदगी में गुजर बसर चलता है। और ऐसे लोग खासकर सब सहारन अफ्रीकन के अंदर में, साउथ एशिया के अंदर में, ये दो रीजन ऐसे हैं जहां पर दुनिया के 83% लोग जो हैं वो इस कैटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और कोविड नाइन्टीन ने काफ़ी बड़ा रोल प्ले किया इसमें, जिसके चलते यहाँ पर ये दुर्घटनाएं देखने को मिल रही है। अगर बात की जाए इसके ऊपर अगर काम नहीं किया जाए तो बहुत सारे लोग जो हैं वो एक तरीके से कई सारी बीमारी का शिकार हो जाते हैं और कई सारे बच्चों को यहाँ पर एजुकेशन नहीं मिल पाती है, कई सारे बच्चों को प्रॉपर खाना नहीं मिल पाता है। आप लोगों ने देखा होगा अभी रिसेंटली एक न्यूज़ वायरल हो रही थी, एक बच्ची थी, उसको स्कूल में पेपर नहीं देने दिया क्योंकि उसने अपनी फीस कंप्लीट नहीं की थी। ये आप लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पर अगर फीस नहीं है तो इंसान जो है वो पढ़ नहीं सकता। ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक चीज़ देखने को मिलती है, वो भी जब हम लोग आज़ादी की 75वीं सालगिरह सेलिब्रेट कर रहे हैं तो कम से कम इंसान के लिए इतना अफोर्डेबल तो यार कर ही देना चाहिए ताकि वो इंसान जो है वो अच्छे से अपनी पढ़ाई एटलीस्ट कर सके, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसके ऊपर हम लोगों को काम करना पड़ेगा। अगर ये नहीं कर पाएंगे और एजुकेशन बच्चों को प्रोवाइड नहीं करा पाएंगे तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो पीछे छूट जानी है। तो ये सारी वो चीज़ें हैं, वो ज़रूरतें हैं जो कि एक बच्चे का भविष्य बनाती है, तो इसके ऊपर काम करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये आप लोग देखिएगा। अभी जो आर्टिकल आप लोगों के आगे डिस्कस करूंगा उसमें आर्टिकल में आप लोगों को और भी कई सारी बातें देखने को मिलेंगी, गवर्नमेंट की स्कीम के बारे में डिस्कस करूंगा। इसी के साथ में यहाँ पर कहाँ कहाँ पर क्या क्या दिक्कतें देखने को मिल रही हैं और क्या क्या सोल्यूशन है, और क्वेश्चन भी होगा तो आप लोगों के दो क्वेश्चन हो जाएंगे पर्टिकुलर पुअर्टी से रिलेटेड। अब एक अच्छा सा आंसर आप लोग पुअर्टी के बारे में लिख सकते हैं अगर लिखने के लिए आए तो। इस तरीके से आप लोगों को चीज़ों को तैयार करना है ताकि टॉपिक एक बार में ऐसे तैयार हो जाए। अब उससे चाहे प्रीलिम्स का क्वेश्चन बने, मेंस का क्वेश्चन बने, आप लोगों का इंटरव्यू का क्वेश्चन बने, इवन चाहे किसी को आप लोगों को पढ़ाना भी हो तो वो टॉपिक आप लोगों का अब ऐसे तैयार हो जाना चाहिए, ठीक है। तो अभी जो बातें डिस्कस करूंगा बहुत ही अच्छे से सुनना, एक एक पॉइंट है आप लोगों के माइंड में क्लियर होता हुआ चलना चाहिए, ठीक है। गरीबी एक इतनी खतरनाक चीज़ है यार, ये कहते हैं कि इंसान जो है उसको गरीबी का अभिशाप कभी ना लगे, क्योंकि इंसान जो है वो छोटी छोटी चीज़ों के लिए भी मजबूर हो जाता है और ज़िंदगी में खासकर जो उसकी बेसिक आवश्यकताएं होती हैं वो उनको भी पूरा नहीं कर पाता है। इसलिए कहते हैं कि आप लोग गरीब पैदा हुए हैं तो इसमें आप लोगों की गलती नहीं है, पर लेकिन अगर आप लोग गरीब मरे हैं, उसी सिचुएशन में आप लोग गरीबी हैं, गरीबी जी कर जा रहे हैं यहाँ पर अपनी आखिरी सांसें, तो वो बिल्कुल आप लोगों की गलती है। क्योंकि आप लोग खुद देखिए, जिस इंसान ने इस ज़िंदगी में आकर कुछ ना कुछ किया है, उसने मेहनत कर कर अपना बहुत कुछ अचीव किया है। आप लोग सामने ले लो एपीजे अब्दुल कलाम सर जी कैसे परिवार से आते थे। आप लोग इस तरीके के हजारों लाखों उदाहरण आप लोगों के सामने देखने को मिल जाएंगे जिन्होंने आज की डेट में देश पे छाप छो-, छाप छोड़ी है।
अदानी जी की हिस्ट्री उठाकर आप लोग देख लो तो वहाँ पर भी कुछ ऐसे ही पैटर्न आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो हमारे देश में जो गरीबी है वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक लेवल पर आप लोगों को नजर आती है। और वर्ल्ड बैंक जो कि कहने के लिए बैंक है यहाँ पर, पर लेकिन ये ऐसी ऐसी बातें बता रहा है, लोगों को हार्ट अटैक दे रहा है, पैसा वैसा दे नहीं रहा। सत्तर मिलियन जो आज की डेट में आप लोग यहाँ पर लोग हैं, वो बोला जा रहा है कि आज की डेट में आप लोगों को गरीबी के साथ में जूझते हुए नजर आएंगे। तो ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, खासकर जब INDIA के बारे में हम लोग बात करते हैं तो ये ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर काम करना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। और अगर आज की डेट में इस पर काम नहीं हुआ तो आने वाले टाइम में बहुत सारी प्रॉब्लम जो है वो हम लोग को फेस करनी पड़ेगी। क्योंकि अगर गरीबी नहीं है तो एजुकेशन नहीं है, हेल्थ नहीं है, एक पर्टिकुलर पर्सन जो है वो नॉर्मल भी ज़िंदगी जो है वो अपनी व्यतीत नहीं कर सकता है। इसलिए यहाँ पर इसके बारे में बात की जा रही है। तो खासकर अगर मैं आप लोगों से बात करूँ तो ये रिपोर्ट है वर्ल्ड बैंक की, जिसका नाम याद रखिएगा पुअर्टी एंड शेयर प्रोस्पेरिटी 2022। ये रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है करेक्टिंग कोर्स यहाँ पर बेसिकली इससे रिलेटेड कि एक तरीके से कोविड नाइन्टीन ने अभी जो ऑल ओवर वर्ल्ड में गरीबी को मिटाने का सही एक मुहिम चली हुई थी उसको सेटबैक कर दिया है। तो इसकी वजह से एक्सट्रीम पॉवर्टी में बहुत सारे लोग पहुंच रहे हैं और दो हज़ार तेईस तीस तक का जो टारगेट था कि इसको ख़त्म कर देंगे वो हम लोग ख़त्म नहीं कर पा रहे हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा एक नेगेटिव चीज़ आने वाले टाइम में आप लोगों को देखने को मिलने वाली है। तो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है अगर इसके बारे में बातें की जाए। एक क्वेश्चन भी आप लोगों के सामने यहाँ पर कि गरीबी के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो बात की जा रही है द इंसिडेंट एंड जो इंटेंसिटी ऑफ पॉवर्टी, यानी कि जो भी पॉवर्टी के जो इंसिडेंट्स आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं और जो इंटेंसिटी है तो वो डिटरमाइन करते हैं poverty base by on income, यानी कि एक इंसान को खाना नहीं मिल रहा है, ये देखा जा रहा है वो कितनी इनकम है, तो उसके बेस पर डिसाइड करते हैं। तो ये कई बार गलत चीज़ें देखने को मिलती हैं, पर लेकिन फिर भी यूएन का जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है उसके बारे में यहाँ पर आप लोगों को बेसिकली एनालिसिस करना है, डिटेल में डिस्कस करूंगा उसके बारे में भी। और इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर ये है, ये पूरा आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा, दो आर्टिकल कॉम्बिनेशन। एक आर्टिकल बेसिकली पब्लिश किया गया था लगभग मई जून के महीने में, तो वो भी रिवीजन हो जाएगा, तो एक पूरा टॉपिक शानदार आप लोगों का तैयार होने वाला है। तो कोई भी डाउट नहीं रहेगा। कई तरीके की पॉवर्टी आप लोगों को बताऊंगा, पॉवर्टी क्या है, किस किस तरीके से क्या कंडीशन देखने को मिलती है, बहुत सारे पॉइंट्स जो हैं वो आप लोगों को जानने को मिलेंगे। तो एक बेहतरीन सा आंसर जो है आप लोग लिख पाएंगे। और एक और क्वेश्चन पोस्ट कर दूंगा टेलीग्राम पर, उसको भी आप लोग अटेम्प्ट कर लेना, यानी कि दो क्वेश्चन हो जाएंगे इसी टॉपिक से। तो फिर से बोल रहा हूँ, एक एक पॉइंट माइंड में क्लियर होना चाहिए, टॉपिक को लेकर चलो, वरना कोई फायदा नहीं है। ऐसा होना चाहिए कि दूसरे को पढ़ा दो वो टॉपिक, तब है पढ़ने का मजा, ठीक है। तो फिर किसी भी न्यूज़पेपर में कितने भी आर्टिकल आते रहे कोई फर्क नहीं पड़ता, जब आप लोगों का टॉपिक तैयार हो चुका है तो फिर तो एंजॉय करना है। तो एक एक पॉइंट बताऊंगा, आगे बढ़ते हैं, एक एक पॉइंट देखते हैं अच्छे से। जब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंदर जाएंगे तो टोटल मिलाकर सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है। भाई साहब पहले नंबर का ही गरीबी रखा गया है। रीजन क्या है उसका? उसका रीजन ये है, कोई इंसान अगर जिंदगी में गरीब रहेगा ना तो अच्छी एजुकेशन ले पाएगा, ठीक है, ना ही उसकी अच्छी हेल्थ देखने को मिलेगी, ना ही किसी चीज़ की वो ट्रेनिंग ले पाएगा। और इन स्टार्ट जब स्टार्टिंग में ये सारी चीज़ें उसको देखने को नहीं मिलेगी तो उसकी जिंदगी आगे कैसे चल पाएगी। तो इसलिए सबसे पहला टारगेट है कि गरीबी मिटाओ, उसके बाद में सारी चीज़ें जो हैं वो एक सही डायरेक्शन में चलती हुई आप लोगों को नजर आएगी। तो गरीबी मिटाने का नारा इसीलिए सबसे पहले यहाँ पर दिया गया था हमारे देश में इंदिरा गांधी जी के द्वारा, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, जिसके चलते वो इलेक्शन भी जीत कर आई थी शानदार तरीके से।
तो इसी गरीबी के बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा, बहुत सारे फैक्ट्स एंड फिगर बताऊंगा और बताऊंगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसे आप लोगों के लिए बन सकते हैं। गरीबी हमारे देश में इस लेवल पर है कि देखकर कई बार आंसू आ जाते हैं कि मतलब हम लोग आज़ादी की 75वीं सालगिरह सेलिब्रेट कर रहे हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जिनको आज के डेट में खाना नहीं मिल रहा है। आप लोग यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं गरीबी हमारे देश में किस तादाद की आप लोगों को देखने को मिलेगी। कई सारे लोग जो हैं जिनके पास में खाना नहीं है, कई सारे लोग जो हैं जिनके पास में मकान नहीं है, कई सारे लोग जो हैं एक टाइम भूखे पेट सोते हैं, ठीक है। ये कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ऐसी सिचुएशन जब देश के अंदर निकल कर आती है, वो भी आज़ादी की जब 75वीं सालगिरह हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो ये सोचने वाली बात है। और कोविड नाइन्टीन ने इसकी ग्रेविटी जो है वो अभी और भी ज़्यादा बढ़ा दी, यानी कि पहले गरीबी थी पर लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से अभी और भी ज़्यादा बढ़ गई है। तो ये जो डेटा मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ जो वर्ल्ड बैंक के द्वारा यहाँ पर बताया गया, ये थोड़ा सा पहले का डेटा है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है UPSC प्रीलिम्स और जीएस पेपर 2 के अंदर आप लोग इसको कवर कर सकते हैं, या फिर 3 के अंदर भी हमारी कंट्री की इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था कैसे चल रही है उसके साथ भी आप लोग इसको देख सकते हैं। रिपोर्ट्स वगैरह के बारे में यहाँ पर बात कर सकते हैं। यहाँ पर पुअर्टी इन INDIA, अगर पूछे कि ये रिसर्च पेपर जो है किसके द्वारा पब्लिश किया गया, तो वर्ल्ड बैंक के द्वारा यहाँ पर ये रिसर्च पेपर पब्लिश किया गया। इसमें अच्छी बात क्या बोली गई है जो कि क्वेश्चन बनने लायक भी है। अगर मैं एक टीचर हूं, अगर मैं क्वेश्चन पेपर सेट करूं तो यहां से अच्छे अच्छे क्वेश्चन आप लोगों के लिए बना पाऊंगा, जैसे कि अभी आर्टिकल डिस्कस करूंगा तो आप लोगों को बताऊंगा। बात करते हैं यहां पर 2019 में जो गरीबी है या 2011 में जो गरीबी थी, उसमें जब आप लोग कंपेयर करेंगे डिफरेंस तो 12.3 का आप लोगों को देखने को मिलेगा, यानी कि 2011 से अब तक का जो गरीबी है वो 12.3% यहां पर घट गई है, यानी कि गरीबी जो है हमारे देश में वो कम हुई है। पर लेकिन मैं फिर से आप लोगों को यहां पर एक बात गौर कर कर बता दूं, ये जो मैं आप लोगों के सामने डिस्कस कर रहा हूं 2019 का डिस्कस कर रहा हूं, आगे जो भी डेटा आएगा उसमें 2020 और 21 भी इंक्लूड करके हम लोग चलेंगे, और वही है कोविड नाइनटीन का इंपैक्ट जो कि सोचने के लिए मजबूर करेगा कि अब बताओ गरीबी बढ़ी है या घटी है। अभी तो हम लोग बातें कर रहे हैं ना कि गरीबी हमारी घट गई है, पर उस टाइम पर रियलिटी में हम लोग पता चला पाएंगे कि गरीबी की क्या कंडीशन देखने को यहाँ पर मिलती है, ठीक है। अभी फिलहाल जो है गरीबी की सिचुएशन मैंने आप लोग को बता ही दी क्या है। अभी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोग जिनको नोट डाउन भी कर सकते हैं, या हालांकि पीपीटी में है, पर लेकिन अगर आप लोग, मुझे ऐसा लगता है देखिए जिंदगी में ना जब भी आप लोग कोई कहीं सेमिनार लेने जाते हैं, कोई लेक्चर लेने जाते हैं, तो आप लोग कॉपी और पेन लेकर बैठा कीजिए, क्योंकि कई सारे पॉइंट्स ऐसे रहते हैं जो कि आप लोगों को लगता है नोट डाउन कर लेने चाहिए, तो उनको नोट डाउन करते रहो, वरना पीपीटी आप लोग के पास में रहती है, उसको आप लोग देख ही सकते हो। तो ये आप लोग अपनी सहूलियत के हिसाब से काम कर लिया करो, ठीक है। तो ऐसी बिल्कुल नहीं है कि आप लोगों को बिल्कुल जो भी आप लोगों को लगे नोट डाउन करने लायक चीजें उनको आप लोग आसानी से अपनी खुद की लैंग्वेज में अगर एक बार लिख लेंगे, खुद की हैंड राइटिंग में, लैंग्वेज तो ये मतलब इंग्लिश या हिंदी होगी, पर खुद की हैंड राइटिंग में आप लोग लिख लेंगे तो काफी अच्छा रहेगा। तो अभी ये जो डेटा मैंने आप लोगों को दिया है ट्वेल्व पॉइंट जो बेसिकली थ्री परसेंट का, ठीक है, तो ये अभी डिक्लाइन हो गया है, तो ये एक अच्छी बात है यहाँ पर देश के अंदर में।
जो कि हमको एक सही डायरेक्शन में लेकर चल रही है। अब यहाँ पर थोड़े से और डेटा मैं आप लोगों के सामने रखूंगा, क्या क्या डेटा है इनको आप लोग कंपेयर कर पाएंगे। जैसे 12.3% यहाँ पर जो लोअर हुआ है 2019 में, तो पहले यहाँ पर कितना था, अभी कितना है यहाँ पर, पहले यहाँ पर था ट्वेल्व, ट्वेल्व, पहले यहाँ पर था 22.5 2011 में और अभी हो गया 10.2 2019 में, तो ये अभी यहाँ पर घट गया है। अब जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर मैं एग्जामिनर हूं और आप लोगों के लिए कोई UPSC क्वेश्चन पेपर सेट कर रहा हूं, तो मैं स्टेटमेंट बनाऊंगा यहां पर कि वर्ल्ड बैंक के द्वारा जो अभी रिसेंटली रिसर्च पेपर पब्लिश किया गया है उसमें हमारा जो कंट्री के अंदर में जो गांव में आज की डेट में अगर बात करेंगे ज्यादा पुअर्टी आप लोगों को देखने को मिलती है एज कंपेयर टू शहरों में, यानी कि गांव में ज्यादा गरीबी है, शहरों में कम गरीबी है। स्टेटमेंट नंबर 1। दूसरा बोलेंगे जो पुअर्टी यानी कि गरीबी घटी है उसमें शहरों में ज्यादा गरीबी कम हुई है एज कंपेयर टू गांव में, स्टेटमेंट नंबर 2। और फिर बोला जाए कौन सी सही है और कौन सी गलत है, तो इस तरीके की स्टेटमेंट नॉर्मली UPSC आप लोगों से पूछती है। तो कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी रहना काफी ज्यादा जरूरी है वो आंसर देने के लिए एग्जाम में। तो यहां पर यही बात मैं आप लोगों को बता रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा थोड़ा सा। जब गरीबी हटाने के बारे में बात करते हैं तो हायर इन रूरल एरिया में आप लोगों को देखने को मिलती है एज कंपेयर टू अर्बन। अभी रिडक्शन जो यहां पर हुआ है यानी कि जो गरीबी जो घटी है वो यहां पर कहां पर ज्यादा घटी है, गांव में ज्यादा गरीबी घटी है शहरों के कंपेयर में। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे यहां पर देखिए गांव में जो गरीबी घटी है वो लगभग 14.7% और शहरों में जो गरीबी कम हुई है वो लगभग 7.9%, यानी कि 2011 से लेकर 2019 तक का 14.7% जो यहां पर परसेंटेज जो गरीबी घटी है वो गांव में घटी है और शहरों में 7.9, यानी कि गांव में लोग जो है वो ज्यादा अमीर हुए हैं एज कंपेयर टू शहरों में, ये बोला जा सकता है। अमीर तो नहीं बोलेंगे, मतलब गरीबी रेखा से ऊपर आ गए, उनकी रोजी रोटी ठीक चलने लगी है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। यानी कि जो 26.3% थी 2011 में वो 11.6% हो गई 2009 में। ये बात कर रहा हूं गांव वाले एरिया की। शहर वाले एरिया में 14.2 थी गरीबी, ये हो गई 6.3। पर लेकिन फिर भी अगर आप लोग दोनों को कंपेयर करोगे, अब शहर में 6.3 हो गई है पर लेकिन गांव में अभी भी 11.6 है, यानी कि गांव में अभी भी जो गरीबी है शहर के कंपेयर में लगभग डबल है, ऐसा आप लोग स्टेटमेंट भी आप लोग को ही दे सकते हैं। यानी कि कोई आप लोग कंफ्यूज करने लगे कि यार गाँव में गरीबी कम है शहरों में गरीबी ज्यादा है, ये आप लोग मत मानिएगा बिल्कुल। आज की डेट में भी मैक्सिमम गरीब लोग जो हैं वो आप लोग को गांव में ही देखने को मिलेंगे। तो गांव में गरीबी ज्यादा है, शहरों में गरीबी आज की डेट में भी आप लोग को कम देखने को मिलेगी। अगर यहां पर डेटा के हिसाब से बात करें, हमारी कंट्री में लास्ट डिकेड में जितनी गरीबी कम हुई है, यानी कि हम पिछले टाइम में जितनी गरीबी कम कर पाए हैं, इस वाले डिकेड में उतनी गरीबी हम लोग है कम नहीं कर पाए। यानी कि poverty in India has decline over the last decade but not as much as previously, यानी कि जैसे हमारी पहले जो गरीबी कम हुई थी उतनी गरीबी अब हमारी कम नहीं है, ये इंपॉर्टेंट बात है। समझ में आ गई सारी बातें? एक बार और बता देता हूं। देखिए गरीबी गांव में जो है वो ज्यादा कम हुई है एज कंपेयर टू शहरों के, पर लेकिन कम होने के बाद भी गांव में ज्यादा गरीब हैं अगर शहरों के साथ में आप लोग कंपेयर करेंगे। ये पॉइंट छोटा सा एक याद रखना है। और पहले टाइम में जो गरीबी कम होती थी उसके टाइम में अभी जो गरीबी कम हुई है वो कम, ज्यादा गरीबी कम नहीं हुई है, पहले ज्यादा गरीबी कम होती थी, अभी कम गरीबी कम हुई है ऐसा बोला जा रहा है। अभी भी लोग जो है काफी ज्यादा गरीबी रेखा के नीचे आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जिनको दो वक्त की रोटी भी नहीं मिल पाती है प्रॉपर वे में, ऐसी भी कंडीशन यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो ये सिचुएशन यहाँ पर इनके द्वारा बताने की कोशिश की जा रही है। ये जो ग्राफ है यहाँ से आप लोगों के लिए क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग बन जाएगा एग्जाम में अगर देखोगे। INDIA के अंदर में जो पॉवर्टी रेट है, वो गरीबी का जो रेट है वो काफी लंबे समय से घटा, यानी कि 1993 से लेकर आप लोग आगे चलेंगे 2004 में घटा, 2011 में घटा, यहां तक 2011-12 तक जो है वो गरीबी का रेट घटा। पर लेकिन इसके बाद में फिर यहां पर जो गरीबी का रेट है वो थोड़ा सा आप लोग गांव वाले एरिया में बढ़ता हुआ नजर आएगा, ठीक है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं, हालांकि अर्बन एरिया में तो घटता रहा फिर भी, पर लेकिन गांव वाले एरिया में थोड़ा सा बढ़ना स्टार्ट हो गया, ऐसा यहाँ पर बोल सकते हैं। और यहाँ पर इसके चलते ये भी क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है कि अब तक का जो गरीबी रेट है शहरों वाले एरिया में लगातार घटता आ रहा है, जी हाँ बिल्कुल सही है, पर लेकिन गांव वाले एरिया में यहाँ पर गरीबी रेट जो है वो बढ़ना स्टार्ट हो गया था। तो यही बोला गया कि इंडियन पॉवर्टी रेट हैज जो बढ़ा है एक तरीके से, तो एक तरीके से बढ़ा है यहाँ पर after many decade. Many decade मतलब 1993 से लेकर 2011 में यहाँ पर गरीबी घटती आ रही थी, पर अब रिसेंटली आकर यहाँ पर बढ़ी है गाँव वाले एरिया में। तो ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। जब पॉवर्टी निकल कर आती है ना, इसमें कई तरीके आप लोग देखते हैं, ठीक है। कई बार यहाँ पर लोगों को खाना नहीं मिल पाता है, उनके पास में पैसा नहीं रहता है, ठीक है, उनके पास में चीज़ों एक तरीके से पढ़ाई उनकी अच्छी नहीं मिल पाती है, कल को काम मिलेगा खाना खा पाएंगे वो नहीं खा पाएंगे, वो देखने को मिलेगा। गरीबी उसके साथ में बीमारी भी आप लोगों को देखने को मिलती है, डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं, भूखमरी, पानी साफ सुथरा नहीं मिल पाता है, रहने के लिए अच्छी जगह नहीं रह पाती है, तो limited access to the school, तो ये सारी दिक्कतें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। यानी कि जो गरीब है वो एक तरीके से इतना गरीब है कि उसके पास में प्रॉपर रिसोर्सेज भी आप लोगों को देखने को नहीं मिलेंगे। अभी जो गांव के बारे में आप लोगों से बात करूं, ये क्यों बढ़ी है यहाँ पर, बेसिकली गरीबी थोड़ी कम हुई है गांव में, अमीरी क्यों बढ़ी है? जो छोटे छोटे किसान है ना, बेसिकली जिनके पास में छोटे छोटे जो एक तरीके से अपने जो जमीन है उनकी जो बेसिकली चीजें अब थोड़ी सी बेटर हुई है। यानी कि ऐसा बोला जा रहा है कि हाई इनकम ग्रोथ हुई है उनकी जो बेसिकली इनकम में, ऐसी बातें यहाँ पर बोली जा रही है। तो ये पॉजिटिव चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। रियल इनकम है जो किसानों की, वो अगर बात करें, अगर जो छोटे छोटे किसान है उनकी बढ़ी है लगभग 10% और जो थोड़े बड़े किसान हैं उनकी बढ़ी है लगभग 2%। यानी कि छोटे किसानों की इनकम ज्यादा बढ़ी है एज कंपेयर टू बड़े किसानों की, ये यहाँ पर ये डेटा बता रहे हैं। तो गांव में इसलिए गरीबी जो है वो थोड़ी कम हुई है हमारे देश के अंदर में, तो ये एक अच्छी बात आप लोगों को देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर दो टर्म मैं आप लोगों को बताऊंगा जो कि आप लोग कंफ्यूजन में न लाएं, आप लोग इसको बेसिकली देखिएगा। एक तो गरीब वो इंसान है जो रियलिटी में गरीब है, यानी कि एक इंसान बोलने लगे यार मैं गरीब हूं, मेरे पास में खाना नहीं है, रहने के लिए घर नहीं है, कपड़ा नहीं है, वो सच्ची में गरीब है, उसको माना जा सकता है कि वो इंसान गरीब है। और कंट्री में इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है तो इससे उसकी गरीबी पर कोई ज्यादा इंपैक्ट भी नहीं पड़ता है, वो ऐसा का ऐसा ही गरीब रहने वाला है, उसकी गरीबी कोई ज्यादा चेंज होने वाली नहीं है। पर लेकिन एक होती है रिलेटिव पॉवर्टी। रिलेटिव पॉवर्टी मतलब क्या है, एक इंसान है उसके घर में जो है मर्सिडीज है, एक इंसान उसके घर में होंडा सिटी है, तो वो कहता है कि उससे जब पूछा गया एक अमीर घर के बच्चे से कि गरीबी क्या होती है, तो वो बोलता है कि मेरे घर में नई मर्सिडीज है, उसके घर में पुरानी मर्सिडीज है, तो वो हमसे गरीब है, ठीक है। मेरे घर में हम लोग जो है डेली जो है स्विमिंग पूल में नहाते हैं, वो स्विमिंग पूल में नहीं नहाता है, पर फिर भी उसके बाद में बाथ टब है, तो उसके घर में थोड़ी सी गरीबी है। ऐसी ऐसी चीजें आप लोग देखते हैं, यानी कि गरीबी जो है वो वही इंसान समझ सकता है जो रियलिटी में गरीब है। अगर एक अमीर इंसान को बोलो गरीबी क्या होती है तो उसके लिए गरीबी है कि उसके पास में पुरानी गाड़ी है। अरे गरीब वो है जो बेसिकली जिसके पास में साइकिल भी नहीं है, ठीक है, जिसके पास में दो वक्त का खाना भी नहीं है, जिसके पास में रोटी भी नहीं है। तो यहाँ से आप लोग देखते हैं अगर गरीबी और अमीरी के बारे में बात करें तो ये रिलेटिव पॉवर्टी होगी। एक के पास में नई मर्सिडीज है, एक के पास में पुरानी मर्सिडीज है। नई मर्सिडीज वाला बोला कि तुम गरीब हो, तुम्हारे पास में पुरानी मर्सिडीज है। तो ये रिलेटिव पॉवर्टी देखने को मिलेगी। जैसे इकोनॉमी की कंडीशन चेंज होती है इनकी जिंदगी में काफी चेंज होता है, क्योंकि इनकी जिंदगी में काफी अच्छे अच्छे बिजनेस चल रहे हैं, अच्छी खासी जॉब चल रही है, इनकी जिंदगी अच्छी बढ़ती रहती है, ठीक है। तो ये एक तरीके से ये जो हाउस होल्ड है यहाँ पर, ये आप लोग काफी अच्छे लेवल पर अपनी जिंदगी जो है वो जीते हुए नजर आएंगे। पर लेकिन अगर यहाँ पर आप लोग बात करेंगे इनकी जिंदगी जो है वो बड़ी ही सदमे में चलती है। और वैसे यहाँ पर टर्म भी लिखा गया कि जब हाउस होल्ड जो है रिसीव करता है 50% less income than the average जो मीडियन इनकम है तो उसको रिलेटिवली पुअर बोल देते हैं। पर लेकिन रियलिटी में एब्सोल्यूट पॉवर्टी वो होती है जिसकी जिंदगी में खाना पीने के भी लाले पड़े हुए हैं, आप लोगों ने नॉर्मली सुना होगा। तो इसको आप लोग थोड़ा अच्छे से समझ सकते हैं। ये तो मैंने अभी यहाँ पर इस रिपोर्ट के बारे में बात कर दिया। अभी मैं थोड़ा सा आप लोगों से कुछ और बातें डिस्कस करूंगा जो कि इंपॉर्टेंट है और जहां से कई बार क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। मैं बात करता हूं आप लोगों से global multi dimensional poverty index के बारे में। अब आप लोग बोलेंगे ये क्या बवाल है, ये काफी इंपॉर्टेंट बवाल है और ये ऐसा बवाल है इससे क्वेश्चन कई बार बन जाता है। मतलब, मतलब मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा तो आप लोग चीजें अंडरस्टैंड कर पाएंगे यहां पर अच्छे से। इसको बोलते हैं global multi dimensional poverty index, ठीक है। तो ये जो इंडेक्स है जिसके बारे में मैंने आप लोगों से बातें की, ये काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर बात करें इससे डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं कि आखिर ये क्या है, इसके बारे में कि INDIA की रैंक कितनी है, इसके बारे में ऐसी ऐसी चीजें भी आप लोगों से पूछ ली जाती है। तो इसको अगर आप लोग अच्छे से समझ पाओगे तो फिर आप लोगों को कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। तो इसके बारे में आप लोगों को समझना चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन इससे बनते हैं और जहां से आप लोग डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन बन जाते हैं वो एरिया आप लोग कभी भी नहीं छोड़ रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले तो global multi dimensional poverty index जो है वो अभी अगर बात करें रिलीज किया गया था 2021 का, लास्ट टाइम जो रिलीज किया गया उसमें INDIA की रैंक क्या है वो आप लोग बताइए। ये रिलीज किसके द्वारा किया जाता है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। ये इंडेक्स जो है यहाँ पर Oxford poverty and human development initiative के द्वारा मिलकर यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के साथ में मिलकर यहाँ पर ये रिलीज किया जाता है, ठीक है। यानी कि ये दोनों मिलकर यहाँ पर इसको रिलीज करते हैं और इसका नाम रखा गया है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। यानी कि कई सारे डायमेंशन यहाँ पर चेक करते हैं गरीबी की, ऐसा नहीं इसको खाना नहीं मिल रहा तो बस ये गरीब है। यहाँ पर बोलते हैं हेल्थ से भी कोई गरीब होता है, कोई एजुकेशन से गरीब होता है और कोई यहाँ पर लिविंग स्टैंडर्ड से गरीब होता है। तो थ्री डायमेंशन है इनकी गरीबी चेक करने का, हेल्थ, एजुकेशन और उनका रहने का स्टैंडर्ड क्या है। पर लेकिन ये जो थ्री डायमेंशन है इसको भी अलग अलग इंडिकेटर में डिवाइड किया गया है। जैसे कि यहाँ पर अगर बात करें एक दो, दो इंडिकेटर में डिवाइड किया गया यहाँ पर हेल्थ को, इसी के साथ में एक दो इंडिकेटर में डिवाइड किया गया एजुकेशन को, और बचे हुए नीचे आप लोगों को देखने को मिलेंगे छह, यानी कि छह इंडिकेटर में डिवाइड किया गया लिविंग स्टैंडर्ड को।
यानी कि टोटल मिलाकर तीन डायमेंशन जो है वो दस इंडिकेटर में इनको डिवाइड किया गया। तो यहाँ पर न्यूट्रिशन और चाइल्ड मोर्टेलिटी की बात की जा रही है, ईयर ऑफ स्कूलिंग और स्कूल अटेंडेंस की बात की जा रही है, cooking, sanitation, drinking water, electricity, housing या एसेट्स, इनकी बात की जा रही है। तो सबको अलग अलग क्राइटेरिया में डिवाइड किया गया है अगर मोटे मोटे तौर पर आप लोग देखोगे, और सबके क्राइटेरिया को मिलाकर यहाँ पर बेसिकली इंडेक्स तैयार किया जाता है। तो यानी कि ये होती है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी, जिसमें कई सारे इंडेक्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे। पर लेकिन क्वेश्चन ये बन जाता है कि की इंडेक्स क्या है, की डायमेंशन क्या है। तो है हेल्थ, एजुकेशन और लिविंग स्टैंडर्ड, यानी कि रहने का क्या क्राइटेरिया यहाँ पर चल रहा है। तो इन तीनों को देखकर जब यहाँ पर education, school attendance, drinking water ये सारे को मिलाते हैं तो एक मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी निकल कर आती है। कोई पर्सन जो है वो मल्टी डायमेंशनल पुअर हो सकता है, ही और सी डिप्राइव किया जा सकता है, उसको पता चला कि एक तरीके से कि उसको खाना नहीं मिल रहा है, ठीक है, कई सारी और दिक्कत देखने को मिल रही है, उसको पता चला उसकी हेल्थ अच्छी नहीं है, उसकी एजुकेशन नहीं मिल पा रही है। तो ये सारे इशू आप लोगों को देखने को मिलती हैं। तो इसलिए मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी जो है वो काफी ज्यादा खतरनाक आप लोगों को देखने को मिलेगी। हमारी कंट्री में जब आप लोग थोड़ा सा अंदर घुसोगे ना, तो यहाँ पर अच्छे ट्राइबल कम्युनिटी है, schedule tribe, schedule caste, other backward classes, तो अलग अलग लेवल पर इनकी पॉवर्टी आप लोगों को देखने को मिलेगी। और ऑल ओवर INDIA के अंदर अगर फीमेल की कंडीशन देखोगे तो आप लोगों को अलग लेवल की पॉवर्टी देखने को मिलेगी। तो इसीलिए यहाँ पर बात की जाती है कि इसके बारे में हम लोग को बातें करनी चाहिए कि कैसे पॉवर्टी को यहाँ पर मिटाना है, ठीक है, क्योंकि इसकी वजह से काफी सारी दिक्कत यहाँ पर देखने को मिलती है गरीबी के। अगर गरीबी यहाँ पर मिट जाए तो अच्छा रहेगा, क्योंकि सब सहारन जो अफ्रीका वाला रीजन है वहां पर सबसे ज्यादा गरीबी देखने को मिलती है। बहुत ही बुरी कंडीशन है, लोगों को एक वक्त का खाना नहीं मिल पाता है प्रॉपर वे में, तो उनकी गरीबी के बारे में आप लोग समझ सकते हैं। तो इसलिए बोला जाता है कि गरीबी जो है वो इंसान जो है किसी को ना दिखाए। घर में कोई मर रहा है, उनके पास में पैसा नहीं है उसको ठीक कराने का, ये लगता है चलो मर रहा है तो मर ही जाए अब, क्योंकि हमारे पास में पैसा तो है नहीं है इसको बचाने का। तो इस तरीके की कंडीशन आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो इतनी बुरी सिचुएशन आप लोगों को जब देखने को मिले तो तब बुरी कंडीशन हो जाती है। ये मैंने बताया global multi dimensional poverty index के बारे में। एक और मैंने आप लोगों को पढ़ाया था यहाँ पर, वो था national multi dimensional poverty index, उसके बारे में भी आप लोग याद रख लीजिएगा अगर क्वेश्चन बन जाए। ये मैंने बता दिया इसको कौन प्रस्तुत करता है, national multi dimensional poverty index कौन प्रस्तुत करता है। देखिए ये तो दुनियादारी के लेवल पे प्रस्तुत किया जाता है, दुनिया भर की बातें बताता है, पर लेकिन national multi dimensional poverty index जो है वो हमारे देश की बातें बताता है, और वो कौन प्रस्तुत करता है, वो नीति आयोग के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो नीति आयोग उसको प्रस्तुत करता है यहाँ पर, और बेसिकली यहाँ पर ये है, ये ग्लोबल लेवल पर यहाँ पर मैंने बताया दिया इसको कौन प्रस्तुत करता है, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये जो हमारी कंट्री में प्रस्तुत किया जाता है, इसमें अगर अभी बात करें आप लोगों से किस किस की पोजीशन क्या क्या देखने को मिली पॉवर्टी के बारे में, तो बिहार जो था उसका हाईएस्ट शेयर देखने को मिला मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में, यानी कि बिहार, बिहार जो था वो सबसे ज्यादा गरीब की कैटेगरी में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिला, ठीक है। यानी कि एक तरीके से वहां पर बहुत सारी चीजें जो है खासकर हेल्थ, एजुकेशन और लिविंग स्टैंडर्ड सबसे बुरी कंडीशन में आप लोगों को देखने को मिलेगा अगर बात की जाए तो। तो उसी को सुधारने की बात यहाँ पर की जा रही है, जिसके चलते इनके ऊपर फोकस दिया जा रहा है, ठीक है। और इसी के साथ में यहाँ पर चीजों को अच्छे करने की भी कोशिश की जा रही है। बाकी अगर बात करें, बिहार सबसे नीचे से टॉप कर रहा था और केरला जो है वो सबसे ऊपर से टॉप कर रहा था, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। बिहार के बाद में झारखंड, उत्तर प्रदेश और केरला के बाद में पुदुचेरी और लक्षद्वीप, गोवा और सिक्किम, इनकी अच्छी परफॉर्मेंस आप लोगों को देखने को मिलती है।
तो ये दो चीजें आप लोगों को जरूर याद रखिएगा अगर पॉवर्टी घटाने के बारे में बात यहाँ पर की जाती है। तो क्या क्या मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया, तो कई सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों को बता दी यहाँ पर। सबसे पहले तो कहाँ कहाँ पर क्या क्या गरीबी घट रही है वो सारी चीजें मैंने आप लोगों को दिखा दी। इसी के साथ में मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी क्या होती है वो सारी चीजें हम लोगों ने समझ ली। देश के अंदर भी एक इंडिकेटर आप लोगों को देखने को मिलता है गरीबी के बारे में, वो मैंने आप लोगों को बता दिया। अब यहाँ पर मैं बहुत सारी स्कीम के नाम बताने वाला हूँ और ये काफी इंपॉर्टेंट पोर्शन आप लोगों का होने वाला है, डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों का एग्जाम में बन सकता है। ये जो पॉइंट है इसको थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, यहां से आप लोगों के लिए डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि हमारे देश में आज तक का कितनी ऐसी स्कीम है जो कि पुअर्टी यानी कि गरीबी को मिटाने के लिए या फिर लोगों को गरीबी से बाहर निकालने के लिए चलाई गई है। तो स्कीम का नाम, साल कौन सी में लॉन्च की गई है और यहाँ पर जो बेसिकली किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, ये मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, जो कि आप लोगों के कई सारे क्वेश्चन जो है वो सही करा देगी या फिर कई सारे क्वेश्चन के अंदर कई सारी स्टेटमेंट सही करा देगी। तो इसलिए इसके बारे में आप लोगों को ध्यान से सुनना है, जहां पर भी कंफ्यूजन होगा बताना, और हर एक स्कीम के बारे में नाम, उसकी शॉर्ट फॉर्म, उसका साल और उसकी मिनिस्ट्री, ये मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, जो कि काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। और यहां पर मैं आप लोगों को बहुत ही पुराने से लेकर अब तक की सारी स्कीमें बताऊंगा, लिखने के लिए भी आ जाए डायरेक्ट या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन ही पूछ लिया किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, तो सारी बातें आप लोगों को पता होनी चाहिए। पॉइंट नंबर वन के बारे में बात करें, इसको बोलते हैं integrated integrated rural development programme, जिसको आईआरडीपी बोलते हैं। तो गांव के डेवलपमेंट का प्रोग्राम था, 1978 में स्टार्ट किया गया, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, यानी कि गांव के डेवलपमेंट की बात की जा रही है तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, ठीक है। दूसरा नंबर की जो यहां पर है इसको बोलते हैं प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना, 1985 में 1985 में लाई गई और ये ग्रामीण के बारे में बात की जा रही है तो यहां पर भी मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि काम करती हुई नजर आती है इसको सुधारने के लिए। नेक्स्ट यहां पर तीसरे नंबर की जो स्कीम है यहां पर बात की जा रही है Indira Gandhi national old age pension scheme NOAPS, ये 1995 की स्कीम है यहां पर ये। तो ये बेसिकली ओल्ड एज के लिए बात की जा रही है और ये भी मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी। नंबर फोर पर यहां पर नेशनल फैमिली बेनिफिट स्कीम, जिसको एनएफबीएस बोलते हैं, ये 1995 की ही स्कीम है यहां पर और ये भी मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट की स्कीम है। इंटरेस्टिंग चीज अभी आप लोगों को बताऊंगा। अन्नपूर्णा ये 1999 से लेकर 2000 की स्कीम है, जो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर ही आएगी। फूड फॉर वर्क प्रोग्राम 2000 की स्कीम है, ये भी मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर आएगी। आप लोगों को ये पता होना चाहिए गरीबी हमारे देश में कम है, कम है नहीं, गरीबी हमारे देश में ज्यादा है, पर लेकिन हमारे देश में गांव में गरीबी ज्यादा है और शहरों में गरीबी कम है। जितनी गरीबी गांव में है शहरों में उसकी आधी गरीबी है, यानी कि गांव में शहर के कंपेयर में डबल गरीबी आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसीलिए मैक्सिमम जो स्कीम चलाई जा रही है वो गांव में गरीबी मिटाने के लिए चलाई जा रही है, क्योंकि गांव में गरीबी ज्यादा है, इसीलिए रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं?
हमारी कंट्री मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के मिनिस्टर कौन है ये आप लोगों को बताना है। अभी और भी कई सारी स्कीमें जैसे एमजी नरेगा हो गया, ये लोगों के लिए 2005 में स्टार्ट की गई ताकि उनकी रोजी रोटी चल सके। ये भी मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी। नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन 2007 में लाया गया, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर बेसिकली गांव से ही रिलेटेड है ये भी। नेशनल ये बेसिकली रूरल लाइवलीहुड मिशन लाया गया 2011 में, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट। अब यहाँ पर शहरों के बारे में बात की जा रही है। नेशनल अर्बन लाइवलीहुड मिशन 2013 में, यानी कि पुराने टाइम से हम लोग गाँव की गरीबी मिटाते हुए आ रहे हैं 1978 में, शहरों पर फोकस करना स्टार्ट किया हम लोगों ने अभी आकर, तो ministry of housing and urban affair आ गया यहाँ पर। प्रधानमंत्री जन धन योजना ये सबके लिए था बेसिकली यहाँ पर 2014 में लाया गया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 2015 में लाया गया मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप के द्वारा। इसी के साथ में संसद आदर्श ग्राम योजना 2014 में लाया गया यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा। इसी के साथ में यहाँ पर प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना 2015 में लाया गया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा। प्रधानमंत्री यहाँ पर सुरक्षा बीमा योजना 2015 में लाया गया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा। नेशनल जो बात करें यहाँ पर मैटरनिटी बेनिफिट स्कीम, यानी कि एक तरीके से जो जच्चा और बच्चा की ध्यान रखने के लिए ये एक स्कीम लेकर आएगी, तो ministry of health and family welfare के द्वारा 2016 में। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना PMUY 2006 में, तो ministry of petroleum and natural gas आप लोगों को देखने को मिलेगी। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना जो बेसिकली PMGKY 2016 में, तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसी के साथ में यहां पर बात की जा रही है सोलर चरखा मिशन 2018 में, ये ministry of micro small and medium enterprise के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। इसी के साथ में नेशनल न्यूट्रिशन मिशन प्लान जो कि पोषण अभियान जिसको बेसिकली बोला गया 2018 में, ministry of women and child development. प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना 2019 में ministry of labour and employment. प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि जिसको पीएम सेवा निधि भी बोला गया 2020 में, ministry of housing and urban affair के द्वारा। तो मैक्सिमम स्कीम आप लोगों को देखने को मिलेगी जो कि गांव के लिए है, जो कि महिलाओं के लिए है और बच्चों के ऊपर फोकस दे रही है और स्किल डेवलपमेंट के ऊपर फोकस दे रही है। तो इनडायरेक्ट और डायरेक्ट वे में सारी की सारी स्कीम क्या कर रही है, ये गरीबी को मिटाने का यहाँ पर काम कर रही है। और मैंने आप लोगों को बताया जब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंदर आप लोग जाएंगे तो पहला ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है वो बेसिकली गरीबी को मिटाने के बारे में बात करता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग को याद रखना है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 1 ही गरीबी को मिटाने के बारे में बात करता है। 2 और थर्ड किसके बारे में बात करते हैं ये आप लोगों को बताना है, ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन है। तो इस तरीके से आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में बन जाए कि गरीबी से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट स्कीम है उनकी मिनिस्ट्री और किस डेट में यहाँ पर इनको बेसिकली लॉन्च किया गया, तो ये अलग अलग रीजन से भी आप लोग इनको आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हैं, कहीं पर इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोग का बन सकता है। इसलिए सारी की सारी स्कीम जो है वो एक जगह इकट्ठी करके आप लोगों को बता दी, कोई भी डाउट इससे रिलेटेड अब आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। अगर फिर भी कोई डाउट होगा तो बताएगा, उसको दूर किया जाएगा, ठीक है।
तो क्या क्या कवर किया इस आर्टिकल के अंदर हम लोगों ने यहाँ पर एक पर्टिकुलर जो पॉवर्टी के बारे में बातें की है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, उसके बारे में बात की, कितनी गरीबी घट गई है वो हम लोगों ने देखा, कहाँ कहाँ पर कितनी गरीबी है और इसके बारे में हम लोगों ने कुछ डेटा भी देखा, कहाँ से गरीबी ज़्यादा घटी है और कहाँ से गरीबी कम घटी है वो हम लोगों ने जाना, शहरों में गरीबी कम और यहाँ पर गाँव में गरीबी क्यों ज़्यादा है वो देखा, पिछले एक दशक में अगर बात करें गरीबी की हालत के बारे में जाना, क्या क्या इंपैक्ट होते हैं, एब्सोल्यूट और रिलेटिव पॉवर्टी क्या होती है वो हम लोगों ने समझी। मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के साथ साथ में मैंने आप लोगों को अपने देश के अंदर में जो national multi dimensional poverty index है नीति आयोग के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है वो भी बताया, यानी कि दो इंडेक्स भी आप लोगों के यहाँ पर तैयार कर दिए। और ये सारी की सारी जो स्कीम मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताई है ये काफी इंपॉर्टेंट है, पीपीटी मिल जाएगी, जाकर इनको आप लोग बेसिकली देख लेना, कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को इनसे रिलेटेड नहीं होना चाहिए। अगर क्वेश्चन बने तो क्वेश्चन आप लोगों को आंसर देना है, ठीक है। अब बात करता हूँ एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछूंगा, वैसे तो कई सारी बातें ऑलरेडी बता चुका हूँ, पर एक क्वेश्चन है जिसका आंसर अब आप लोगों को देना है। बात की जा रही है यहाँ पर which of the following are the indicators of multi dimensional poverty index, यानी कि बहुआयामी गरीबी जो सूचकांक के संकेत के यहाँ पर बेसिकली रिलेटेड कौन सा सही है। बोला गया है ईयर ऑफ स्कूलिंग, इलेक्ट्रिसिटी, इसी के साथ में मैटरनल मोर्टेलिटी और कुकिंग फ्यूल, ठीक है। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है, अगर मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी के बारे में बात करनी है तो सही आंसर आप लोगों को देना है। ए में बोला गया है वन टू थ्री, बी में बोला गया टू थ्री फोर, सी में बोला गया वन टू फोर और डी में बोला गया ऑल ऑफ द अबव. सही आंसर क्या है, A B C F D. तो देखता हूं कौन सही आंसर देता है। मैं एक्सपेक्ट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कम से कम इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग बिल्कुल सही दोगे, क्योंकि अभी मैंने पढ़ा है। तो पहले क्वेश्चन को आप लोग अटेम्प्ट कर लीजिए, उसके बाद में आप लोगों को आंसर देना है, ठीक है, उसके बाद में आंसर देखना है बेसिकली। तो सही आंसर क्या है, सही आंसर यहाँ पर इसका सी। कैसे मतलब सी आंसर वन टू फोर, one two four. मैंने यहाँ पर मैटरनिटी मोर्टेलिटी के बारे में बात की है, कहीं पर नहीं किया ना। अगर आप लोग देखें यहाँ पर कहीं पर मैटरनिटी मोर्टेलिटी के बारे में लिखा हुआ है, कहीं पर नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो इससे आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी से ऐसे क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकते हैं। ये क्वेश्चन जो था ये बेसिकली और ज्यादा आप लोगों के लिए अपग्रेडेड करके बनाया जा सकता था अगर इसमें बात कर देते कुछ इस तरीके से जैसे अभी हम लोगों ने आर्टिकल डिस्कस किया है, ठीक है, जो मैंने बताया ना गरीबी गांव में बढ़ रही है, शहरों में घट रही है, वो सब चीजें, तो इस तरीके से भी क्वेश्चन आप लोगों का बन सकता है। तो एक्स्ट्रा क्वेश्चन तो आप लोगों के लिए रहते ही रहते हैं। इसके साथ में मैं आप लोगों को आर्टिकल के अंदर ही बताता हूं कि किस तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं, क्योंकि ये करंट और स्टेटिक का कॉम्बिनेशन है, तभी आप लोग को जो है ये डिस्कशन में मजा आता है, क्योंकि सारी चीजें एक साथ में आप लोग की कवर हो जाती है। जब एग्जामिनेशन हॉल में जाकर बैठो तो SLV फैमिली मेंबर होने के नाते आप लोगों को पेपर ऐसा लगना चाहिए कि हाँ यार ये पेपर तो हम लोगों ने ही बना रखा है, तो इस तरीके का मजा है तभी पढ़ने का मजा है, वरना तो चीजें चलती रहती हैं, आती जाती रहती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को पढ़ाई करनी है, ओके। तो ये होगी इसके बारे में सारी बातें। I hope कि आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी आई होगी। फीडबैक जरूर दिया करो, लाइक या डिसलाइक कर कर आप लोग बता सकते हो, या फिर आप लोगों को अगर लगता है या जो भी सजेशन देना है वो भी आप लोग बता सकते हो, ठीक है। हेल्थ के बारे में मैंने आप लोगों से स्टार्टिंग में बात की, अब थोड़ा सा बात करते हैं इन्वायरमेंट के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर ये बात आ रही है कहाँ से निकलकर, ये आ रही है हैदराबाद से निकलकर। तो कॉन्ग्रेचुलेसन्स टू ऑल हैदराबाद वासी, क्योंकि ये शानदार अवार्ड यहाँ पर जीते गए जो आप लोगों के सामने यहाँ पर रखे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बात की जा रही है सिटी ऑफ हैदराबाद। तो यहाँ पर वर्ल्ड ग्रीन अवार्ड जो है वो हैदराबाद के हिस्से में है। यहाँ पर जो कि तेलंगाना, आप लोग समझ सकते हैं तेलंगाना की कैपिटल है यहाँ पर। और यहाँ पर living green for economic recovery and inclusive जो ग्रोथ विनर है वो आप लोगों को यहाँ पर हैदराबाद देखने को मिलेगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट अवार्ड है जिसके बारे में आप लोगों से पूछा जा सकता है। और हैदराबाद के से आते हैं, यानी कि अगर आप लोग स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो वो भी इंपॉर्टेंट है। देखिए एक बात समझने की कोशिश कीजिएगा, कुछ अवार्ड ऐसे होते हैं जो कि स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दिए जाते हैं, तो वो तो स्टेट गवर्नमेंट के इंपॉर्टेंट है, वहां पर क्वेश्चन बन सकता है स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड। पर लेकिन इंटरनेशनल लेवल का कोई प्राइज होता है ना, उसको आप लोग जरूर याद रखिए, क्योंकि वो आप लोगों से सेंट्रल लेवल के एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। अगर बात करें यहाँ पर वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड के बारे में, तो याद रखिएगा जो हैदराबाद है यहाँ पर उसको ओवरऑल अवार्ड दिया गया है वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड। और इसी के साथ में यहाँ पर living green for economic recovery and inclusive growth, ये दो अवार्ड यहाँ पर इनको दिए गए हैं। कहाँ पर? ये हुआ बेसिकली साउथ कोरिया में। तो जीजू, <laughs> ठीक है, तो जीजू के द्वारा अवार्ड दिए गए। <laughs> तो नाम आप लोग मत भूलिएगा, यहाँ पर जीजू ने अवार्ड दिए हैं, ठीक है। तो ये 2022 के अवार्ड यहाँ पर मिले हैं। तो यहाँ पर ये याद रखिएगा, इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ हॉर्टिकल्चर जो यहाँ पर प्रोड्यूसर है, तो उनके द्वारा तो यहाँ पर इंक्लूसिव ग्रोथ एट इसमें आप लोगों को देखने को मिल रहा है, जिसके चलते यहाँ पर ये अवार्ड मिला है। इंटरनेशनल एसोसिएशन ये इसके द्वारा अनाउंस किए जाते हैं, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन भी है यहाँ पर। अभी यहाँ पर अगर बात करें तो ओनली इंडियन सिटी है जो कि सेलेक्ट की गई है वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड के लिए, जो सिक्स कैटेगरी में आप लोगों को यहाँ पर नजर आएंगी। यानी कि सिक्स कैटेगरी है और भी कैटेगरी है, जी हाँ बिल्कुल रहेंगे, पर उससे पहले जो इंपॉर्टेंट है इसके ऊपर स्टार लगा लेना आप लोग, ठीक है, क्योंकि इस पर्टिकुलर रीजन की वजह से यहाँ पर इंटरनेशनल लेवल पर ये अवार्ड मिला है, जिसका नाम है तेलंगाना कू हरिका हरम, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर इनका एक इसे एक स्कीम या प्रोग्राम आप लोग बोल सकते हैं, जिसके थ्रू पेड़ लगाने की बात की गई इनके द्वारा, और 2015-16 से इनके द्वारा पेड़ लगाने स्टार्ट किए और काफी सारे एरिया में उसको हरा भरा भी बनाया। टारगेट क्या है कि स्टेट को यहाँ पर 24% से यहाँ पर 33% तक लेकर आना है हरा भरा बनाने में। तो ये अपने ही आप में बहुत बड़ा टारगेट है। और अगर आप लोग अपने स्टेट में जहां पर भी आप लोग रहते हैं, आप लोग भी कोशिश क्या करो पेड़ लगाना। अगर एक पेड़ आप लोग लगा के जा रहे हो ना, आप लोग खुद सोचो जो फल फ्रूट्स आज के डेट में आप लोग खा रहे हो वो कभी ना कभी किसी न किसी ने पेड़ लगाए होंगे, इसीलिए आप लोग उनको खा पा रहे हो। अगर आज की डेट में आप लोग पेड़ लगा कर जाते हो तो आने वाली जनरेशन जो है वो यहाँ पर इस चीज़ को इंजॉय कर पाएगी। तो इस तरीके से आप लोग आने वाली जनरेशन के लिए कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन करके जा रहे हो, तो ये हमेशा करो, ठीक है। और लगा और लिख दिया करो hash tag S L V army planting tree. कई सारे लोग मुझे अभी टैग कर रहे हैं जो कि यहाँ पर पेड़ लगा रहे हैं, तो ये आप लोग जरूर करना वहां पर, ताकि मुझे पता चलता रहे कि हाँ कुछ ऐसा कर रही है हमारी army, ठीक है। कैटेगरी कौन कौन सी यहाँ पर, ये कैटेगरी विनर आप लोगों को देखने को मिलेंगी। सबसे पहली कैटेगरी तो हमारी है जो कि INDIA को देखने को मिला, यहाँ पर लिविंग ग्रीन फॉर बायोडाइवर्सिटी ये कोलंबिया के हिस्से में आया। Living green for climate change ये मैक्सिको के हिस्से में आया। Living green health and wellbeing ये ब्राजील के हिस्से में आया। लिविंग ग्रीन फॉर वाटर ये कनाडा के हिस्से में आया। और living green for social cohesion ये आप लोगों को यहाँ पर फ्रांस पेरिस के हिस्से में देखने को मिलेगा। तो सारे के सारे अवार्ड आप लोगों को बता दिए। अगर थोड़ा सा और आप लोग जागरूक हैं तो थोड़ा सा होमवर्क आप लोग कर सकते हैं, इनको भी जाकर थोड़ा सा सर्च कर लेना।
क्योंकि मुझे ये इनका तो पता नहीं, पर हाँ ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों के पूछे जाने के चांसेस काफी ज्यादा है। बाकी मैच करने के लिए आ जाए कि किस किस कंट्री को मिला है इनको, तो वो भी आप लोग हल्का सा इसीलिए यहाँ पर स्लाइड में प्रोवाइड करा दिया कि एटलीस्ट क्वेश्चन न छूटे, ठीक है। मेरा पूरा ये रहता है कि कम से कम कुछ भी हो पर क्वेश्चन न छूटे आप लोगों का, ओके। तो ये चीज ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं पर्सन इन NEWS में इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, पहचानो कौन, तो बताओ कौन है यहाँ पर, पता होना चाहिए आप लोगों को। क्यों बात कर रहा हूँ उनके बारे में कि अभी मोटा भाई जो है अपने देश की विजिट पर थे, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल जो एंटोनियो गुटरस हैं, ये पहली बार हमारे देश में जब आए थे, इनकी फर्स्ट टर्म चल रही थी, तो ये 2018 में आए थे। अच्छी बात यहाँ पर यह है, अभी सेकंड टर्म के लिए इनका चुनाव हुआ और ये उसमें जीत गए जनवरी 2022 में। तो अपना सेकंड टर्म स्टार्ट करने के बाद में ये दूसरी बार अब हमारे देश में है, पर लेकिन इस टर्म में पहली बार हमारे देश में आए हुए हैं, ठीक है। तो ये इनकी जो जर्नी है 19 से स्टार्ट हुई यहाँ पर, तो इसके चलते यहाँ पर ये 3 डे की विजिट पर है। तो इनकी जर्नी में इनके पूरे प्रोग्राम जो आप लोगों के सामने हैं, एक तो छब्बीस बाई इलेवन की जो दुर्घटना घटी थी, तो उसके जो कि ताजमहल होटल आप लोगों को देखने को मिला मुंबई के अंदर में, उसको एक ट्रिब्यूट पे करना है। इसी के साथ में यहाँ पर यूएन और INDIA की जो पार्टनरशिप है वो यहाँ पर सेलिब्रेट की जा रही है। साउथ साउथ कोऑपरेशन के नाम पर भी यहाँ पर चीज देखने को मिल रही है। गुजरात के अंदर में एकता नगर केवड़िया यूएन चीफ जो है ज्वाइन कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर modi जी के साथ में, यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पर ये जो काम करेंगे, मिशन लाइफ लॉन्च करेंगे। लाइफ मतलब लाइफ स्टाइल फॉर इन्वायरमेंट, मतलब जैसे कि आप लोग अपने घर पे रहते हैं <clears throat> तो घर से बाहर जा रहे हैं तो सारे स्विच आप लोगों को बंद कर देने चाहिए। आपका लाइफ स्टाइल ऐसा होना चाहिए कि अगर आप लोग कोई भी ऐसी चीज़ें हैं उनके बिना काम चला सकते हैं तो कोशिश करो कि उन सब चीज़ों से काम चला लीजिए। पानी जितना कम वेस्ट कर सकते हैं उतना कम वेस्ट करना है, पोल्यूशन जितना कम कर सकते हैं। कोई ऐसा है कि आप लोग बाहर जाना है और वो जो डिस्टेंस है वो ऐसी है कि लगभग 300-400 मीटर है, ठीक है, तो अगर इतनी डिस्टेंस पर जाना है तो आप लोग पैदल चलकर अगर जाओगे तो अपनी हेल्थ भी आप लोगों की सही रहेगी। लोग अक्सर क्या करते हैं, बाइक उठाकर चलते हैं, तो ये भी एक कंट्रीब्यूशन है आप लोगों का, ये छोटा सा, अगर कहीं जल्दी नहीं है, आराम से है, कोई ऐसा नहीं भागड़ दौड़ नहीं आ रही है, तो ये छोटे छोटे कंट्रीब्यूशन आप लोग यहाँ पर दे सकते हो। तो ये कहाँ ये कॉन्सेप्ट याद रखिएगा, हमारे देश के द्वारा इंट्रोड्यूस किया जा रहा है प्राइम मिनिस्टर modi जी के द्वारा। ये लाइफ, ये लाइफ कॉन्सेप्ट जरूर याद रखिएगा। क्यों? क्योंकि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जो यहाँ पर 26 हुई थी ग्लासगो में नवंबर के महीने में 2021 में, वहां पर प्राइम मिनिस्टर modi साहब के द्वारा ये कॉन्सेप्ट दिया गया था कि लाइफ स्टाइल ऐसा रखो कि इन्वायरमेंट को नुकसान ना पहुंचाए, तो ये सारी अच्छे रिजल्ट आप लोगों के सामने निकल कर आएंगे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। अब की बार की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 27 और 28 कहां पर होने वाली है ये तो आप लोग पता ही है, बताइए। इसका मतलब आप लोगों को एक थोड़ा सा और बताना है कि 25 कहां पर हुई थी, एक पहले वाली भी बताओ, ठीक है। चीजों को इस तरीके से तैयार कर लो कि क्वेश्चन छूटे ही ना, भाई तू जहां से पूछना है पूछ ले, हम तो इसका आंसर देने वाले हैं, ठीक है। वो वाली चीजें आप लोगों को तरीके से लेके चलनी है, ओके। आगे चलते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कई सारे लोग ऐसे हैं जिनको दिखता नहीं है, कई सारे लोग इनको सुनता नहीं है, कई सारे लोग हैं जो चल नहीं पाते हैं। तो इस तरीके से जो हमारी सोसाइटी में जो लोग रहते हैं दिव्यांगन, उनके लिए कुछ ना कुछ सिस्टम यहाँ पर सपोर्ट रहता है जिसकी वजह से उनकी लाइफ थोड़ी सी नॉर्मल हो पाती है। तो यहाँ पर उसी के लिए ADIP यानी कि assistance to disable person for purchase fitting और एड्स जो यहाँ पर अप्लायंसेज होते हैं उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है।
तो ministry of social justice and empowerment का डिपार्टमेंट ऑफ डिसेबिलिटी यहाँ पर ये सपोर्ट प्रोवाइड कराता है, तो उसी से रिलेटेड यहाँ पर ये चीजें हैं, याद रखिएगा। यहाँ पर ये जो ए डी I P जो स्कीम है ये मिनिस्ट्री है, तो मिनिस्ट्री याद रखिएगा। इसका बेसिक पर्पज क्या है, जो भी कोई ऐसा पर्सन है जिसको ये दिक्कतें देखने को मिल रही हैं उसकी सपोर्ट प्रोवाइड कराई जा सके, ऐसी चीजें मैन्युफैक्चर करना, वो भी मॉडर्न तरीके से, ऐसे अप्लायंसेज यहाँ पर लेकर आना कि इंसान जो है अगर उसको सुनाई नहीं दे रहा है तो उसको वो चीजें जो है उसकी पॉसिबल हो सके, ठीक है। अभी तो ऐसी भी चीजें लाई जा रही है कि इंसान को दिखाने की भी कोशिश की जा सकती है जिसको दिख नहीं रहा है, तो उसके ऊपर भी काम किया जा रहा है। तो फिजिकल सोशल साइकोलॉजिकल रिहेबिलिटेशन है एक तरीके से। आप लोगों को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, किसी इंसान को अगर दिखाई नहीं दे रहा है ना, किसी इंसान को अगर चला नहीं जा रहा है, तो उसको बेचारे वाली फीलिंग मत दो यार। आप लोगों को ऐसा लगता है कि उसकी जिंदगी में पता नहीं कितना कुछ गलत हो रखा है, उसको वो वाली फीलिंग मत दो, बल्कि उससे मोटिवेशन लो। आप लोगों की नॉर्मल जिंदगी होते हुए भी आप लोग फ्रस्ट्रेट रहते हैं और वो इंसान ऐसी जिंदगी होते हुए भी वो अपनी लाइफ को एंजॉय कर पा रहा है, तो वहां पर दयावान वाली वो फीलिंग मत दिखाओ। ऐसा लगता है कि सामने वाले को बेचारा फील करा रहा है, उसको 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 देखकर इंस्पायर हो कि यार ऐसा कैसे कर लेते हो, हमसे नहीं हो पाता है। बल्कि लेना भी चाहिए आप लोगों को इंस्पिरेशन ऐसे इंसान से। पर लेकिन बेचारा यार इसकी टांग नहीं है, उसको दिखाई नहीं दे रहा, जिसको दिखाई नहीं दे रहा ना वो आप लोगों से ज़्यादा चीज़ें सेंस कर लेता है, ठीक है। वो उससे उसके कई सारे सेंसेस और इतने ज़्यादा डेवलप हो चुके हैं। तो इंस्पिरेशन लेने की बात आती है वहाँ पर, ना कि बेचारा दिखाने की। उनको उनसे मोटिवेट हो और उनको भी बताओ कि यार ये चीज़ आपकी बहुत अच्छी है, ताकि वो भी खुश रहें उस चीज़ को देखकर। तो ये चीज़ें किया करो, ठीक है। छोटी छोटी चीज़ें पर लेकिन इंपैक्ट डालेंगी, इंप्लीमेंट करके देखो। आगे चलते हैं यहाँ पर प्रधानमंत्री आयुष यानी कि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना एक ऐसी स्कीम है जो आज से नहीं बहुत पहले से यहाँ पर न्यूज में रहती है, अभी फिर से न्यूज में है। उसका रीजन क्या है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। रिसेंटली आयुष्मान जो कार्ड है यहाँ पर वो डिस्ट्रीब्यूट किए गए गुजरात के अंदर में, यहाँ पर इस पर्टिकुलर स्कीम के तहत में, ठीक है। तो यहाँ पर ये याद रखिएगा, इसमें ऐड कर कर एक नई स्कीम बना दी गई है गुजरात के अंदर में, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में ऐड कर दिया गया मुख्यमंत्री। तो मुख्यमंत्री का मतलब हो गया, देखिए प्रधानमंत्री आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट। अब मुख्यमंत्री ऐड कर दिया तो स्टेट गवर्नमेंट, तो इन्होंने नाम ज्यादा चेंज नहीं किया है, उसी में हल्का सा एडिशन कर दिया गया मुख्यमंत्री अमृतम, ठीक है। तो यानी कि P M J A Y माँ, माँ बेसिकली ऐड कर दिया गया, ये काफी इंपॉर्टेंट है, यानी कि माँ वाली फीलिंग देने की कोशिश की जा रही है जो पर्टिकुलर आज के डेट में बीमार हो गए हैं, क्योंकि मम्मी जैसी केयर इस धरती पर शायद ही कोई कर पाएगा। आप लोगों ने देखा होगा कितने भी आप लोग हॉस्पिटल में, शानदार हॉस्पिटल में चले जाओ, पर जो केयर जो एक तरीके से माँ कर पाती है ना यार, उसका कोई सानी नहीं है, आप लोग कंपेयर नहीं कर सकते किसी चीज के साथ में, तो ये याद रखिएगा। 2019 में यहाँ पर सेंटर जो P M J A Y programme जो है वो मर्ज किया गया था मुख्यमंत्री ये यहाँ पर अमृतम, ठीक है, मुख्यमंत्री अमृतम जो वात्सल्य, तो ये हेल्थ के प्रोग्राम है गुजरात के। इसी के साथ में यहाँ पर वो तो सिस्टम ही है, 5 लाख रुपए पर फैमिली पर ईयर दिया जाएगा। यहाँ पर primary secondary tertiary hospitalisation family के अगर बात करें से हेल्थ को ठीक करने के लिए, Without cap of any family size age, कोई फैमिली साइज और एज की कोई दिक्कत ही नहीं है यहाँ पर, ये सबके लिए सपोर्ट प्रोवाइड कराएगा, ठीक है। तो गुजरात से है यहाँ पर ये सारी बातें जो आप लोगों को देखने को मिल रही हैं। अगर गुजरात में स्टेट पीसीएस की आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा आप लोग याद रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में बन सकते हैं। राजस्थान, मध्य प्रदेश और यहाँ पर महाराष्ट्र, तीन ऐसे राज्य हैं जो कि गुजरात की बाउंड्री को टच करते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं यहाँ पर यूएन के सेक्रेटरी जनरल जिनका नाम है एंटोनियो गुटेरेस, INDIA की विजिट पर है तीन दिन की, तो नाम याद रखिएगा, कंफ्यूजन नहीं होना है। इंडस वाटर ट्रीटी जो कि INDIA और पाकिस्तान के बीच में है, उसमें बिचौलिया वर्ल्ड बैंक है, यानी कि वो दोनों की लड़ाई लग जाती है तो उसको छुटाते हैं। अभी यहां पर बात की जा रही है उनके द्वारा अपॉइंट किया गया है chairman for court of arbitration. Pakistan ने ऑब्जेक्ट किया कि हमारी कंट्री में जो बेसिकली किशन गंगा जो प्रोजेक्ट है और इसी के साथ में यहाँ पर ये है रातले जो हाइड्रो प्रोजेक्ट है, उसको लेकर पाकिस्तान को दिक्कत हो गई कि हम लोग ज़्यादा पानी इस्तेमाल कर रहे हैं, उस तक पानी नहीं भेजना है, दिक्कतें हो रही हैं। पाकिस्तान को ये नहीं पता है कि INDIA एक ऐसा देश है जो इतनी लंबी ट्रीटी चला पा रहा है। अगर हमारी जगह पाकिस्तान होता ना, अब तक खून बह रहा होता है इस पर्टिकुलर ट्रीटी के अंदर में। पर लेकिन हमारी बात देखो, पाकिस्तान के साथ में कितनी बुरी कंडीशन क्यों ना हो जाए, पर लेकिन हम पानी जो है वो इस पर्टिकुलर रिवर का सिस्टमेटिक वे में आज तक चलाते हुए आ रहे हैं। 1960 से लेके अगर बात करें, हम लोग 2022 में खड़े होकर ये बातें डिस्कस कर रहे हैं, यानी कि बासठ साल में हम लोगों ने ये पर्टिकुलर ट्रीटी जितने शानदार तरीके से फॉलो किए ना, शायद ही धरती पर कोई ऐसी ट्रीटी आज तक फॉलो कर पाया होगा। तो ये अपने आप में काफी बड़ी बात है अगर आप लोग देखो। अगर पाकिस्तान होता तो कुछ और ही कंडीशन देखने को यहाँ पर मिलती। चलिए जो भी है यहाँ पर याद रखिएगा, तीन रिवर पाकिस्तान के हिस्से में आती है, तीन रिवर INDIA के हिस्से में आती है। 1960 में साइन किया गया था, प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू जी थे, उनकी साइड से प्रेसिडेंट अयूब खान जी थे, तो वर्ल्ड बैंक की अध्यक्षता में उसको सेलिब्रेट किया गया था। तो यानी कि बिचौलिया, यानी कि एक तरीके से यानी कहते हैं मकान लेने जाते हैं तो दलाल बीच में रहता है, तो दलाल है यहाँ पर वर्ल्ड बैंक, ठीक है। वर्ड कितना इरिटेटिंग सा लगता है ना, दलाल, लेकिन ये भी अपने आप में एक बात है। <laughs> मुझे यहाँ से एक स्टोरी याद आ जाती है। <laughs> मैंने जब दिल्ली में था तो मैंने मतलब रूम लेने के लिए एक पर्टिकुलर बंदे से बात की थी, ठीक है। तो मैंने जब रूम लिया तो नाम उसका भूल गया मैं, तो मतलब कॉन्ट्रैक्टर तो लिखा नहीं मैंने, मतलब नॉर्मल गांव में कई बार दलाल दलाल वर्ड सुनते रहते हैं, तो वही माइंड में था, सबकॉन्शियस माइंड में, तो निकल के आया तो मैंने उसको लिख दिया मतलब दलाल, ठीक है, याद रखने के लिए। तो पर्टिकुलर तो एक तरीके से एक दिन था पास में ऐसे ही, तो फ़ोन आया था, खड़ा रहता है इंसान, तो मैंने कहा नंबर कौन सा चला, उसका नंबर नहीं मिला था, कह रहा नंबर है, मैंने कहा हाँ है, तो मैंने उसको सर्च किया, कह रहा यार नाम तो लिख लेते कम से कम। <laughs> तो ये वाली चीज़ें देखने को मिलती है कई बार। मैंने कहा कोई नहीं यार, मेरे नाम याद नहीं रहता। <laughs> उत्तराखंड है यहाँ पर हेलीकॉप्टर के बारे में बात की जा रही है, तो ये एक दुखद घटना है यहाँ पर, सात लोगों की भी रिसेंटली जान गई केदारनाथ की, बेसिकली यहाँ पर जब हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ। तो यार ये ऐसी चीज़ें ना कई बार दिल काफ़ी दुखा देती हैं, मतलब जा रहे हैं भगवान की शरण में और ये दिक्कतें देखने को मिल जाती हैं।
INDIA की रैंक 51 है यहाँ पर, याद रखिएगा। इंटरनेट फ्रीडम के बारे में, और यूएसए की एक एनजीओ है, मतलब इनको कुछ काम नहीं होता है, ये ऐसी ऐसी रिपोर्ट प्रस्तुत करना स्टार्ट कर देता है सामने वाले की इमेज चेक करने के लिए। मतलब ये ना बहुत सारी हरकतें करते हैं, कल को हम भी अपने घर पे बैठा के एनजीओ बना देंगे और बता देंगे यूएसए के अंदर क्या क्या बदतमीजी चल रही है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग समझ सकते हैं, मतलब अपने आप को दुनिया का रहनुमा समझते हैं लोग, तो ऐसी ऐसी रिपोर्ट कराते रहते हैं। चलिए फिर भी आप लोग याद रख लेना एग्जाम के लिए। INDIA और फ्रांस इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर स्टार लगा लेना। इंटरनेशनल सोलर अलायंस में दोनों को चेयर करने वाले हैं यहाँ पर, जो फिफ्थ जनरल असेंबली होने वाली है दिल्ली के अंदर में। ये कब बनाया गया था इंटरनेशनल सोलर अलायंस और आज के में कितने मेंबर हैं ये आप लोग बताइए। प्राइम मिनिस्टर modi जी ने नाइनटीन्थ इंटरपोल जो यहाँ पर ये जो जनरल असेंबली की मीटिंग जो है प्रगति मैदान में एड्रेस की, ये मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी था, याद रखिएगा नब्बेवीं थी यहाँ पर, अगर क्वेश्चन बने तो कंफ्यूज मत होना। इसके चेयरपर्सन कौन थे, जो कि पिक्चर भी मैंने आप लोगों को दिखाई थी, देखता हूँ कौन कौन बताता है। आगे चलते हैं, कैबिनेट के द्वारा अप्रूव कर दिया गया मिनिमम सपोर्ट प्राइस राबी क्रॉप के लिए। तो यहाँ पर जो रबी क्रॉप है उसके लिए यहाँ पर ये अप्रूव कर दिया गया। वीट का जो प्राइस है यहाँ पर 110 से लेके ये बेसिकली यहाँ पर रेस कर दिया गया 110 रुपये से, तो 2125 रुपये ये पर क्विंटल आप लोगों को देखने को मिलेगा। एक क्विंटल में कितने किलोग्राम होते हैं, छोटी छोटी चीजें सिखाने की जरूरत नहीं है, चेक कर लेना, जिसको नहीं पता है बताना कमेंट बॉक्स में, ठीक है। डिफेंस एक्सपो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा है, थीम आप लोगों को बताई दी यहाँ पर पाथ टू प्राइड। सीनियर यहाँ पर senior Indian civil account service जिसको आईसीएएस बोलते हैं आप लोग यहाँ पर, उसकी भारती दास जो है उनको कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट बना दिया गया है। कैग की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर, याद में रखिएगा, कंफ्यूज मत होना, ये कंट्रोलर जनरल अकाउंट है, वो controller and auditor general of India होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उनका वो कौन है आज के में, कैग कौन है हमारे, बताइए जरा, देखता हूँ कौन कौन बताता है। हमारी कंट्री में अगर आप लोग स्टार्टअप करना चाहते हैं एग्रीकल्चर के फील्ड में तो एक अपॉर्चुनिटी आप लोगों के सामने गवर्नमेंट सपोर्ट प्रोवाइड करा रही है और मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर जो है अनाउंस कर चुके हैं 500 करोड़ रुपए। तो अगर कोई ऐसा स्टार्टअप की एग्रीकल्चर में फायदा पहुंचा सकता है, आप लोग करना चाहते हैं, तो आप लोगों का स्वागत है दिल से, गवर्नमेंट खुद बोल रही है, ठीक है। इकोनॉमी के बारे में बात करें तो जितेंद्र सिंह के द्वारा लॉन्च किया गया integrated pension portal for central government pensioner, तो ये एक अच्छी बात है यहाँ पर। INDIA की जो रैंक है वो 41 है out of 44 country, global pension index, ये यहाँ पर याद रखिएगा थोड़ा सा, ठीक है। इसी के साथ में रिलायंस जियो ने बीएसएनएल को पीछे छोड़ दिया है, बड़ी बात है यहाँ पर ये। रिलायंस जियो लैंडलाइन कनेक्शन में बीएसएनएल को पीछे छोड़कर आगे निकल गया है, ऐसी एक रिपोर्ट देखने को मिली। अब रिलायंस जियो टॉप पर, बीएसएनएल दूसरे पर, तीसरे पर एमटीएनएल है यहाँ पर, ठीक है। तो ये काफी बड़ा जंप आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो शानदार तरीके से ताबड़तोड़ काम किया जा रहा है। वर्ल्ड लेवल पर बुकर प्राइज के बारे में मैंने आप लोगों को बता ही दिया, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, ये पिक्चर भी है, इनकी नाम याद रखिएगा और किताब का नाम है, कंफ्यूजन आप लोगों को यहाँ पर नहीं होना चाहिए कल को अगर क्वेश्चन बने तो दो दो बार हो गया, रिविजन भी आप लोगों का हो गया यहाँ पर, ठीक है। इसी के साथ में रसिया का वॉर प्लेन क्रैश होता अभी यहाँ पर सी ऑफ अजोव के अंदर में, तो ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, लोकेशन मैप बेस्ड आप लोगों को जाकर देखना है। रसिया और यूक्रेन की जब लड़ाई हुई, हजारों बार मैंने आप लोगों को यहाँ पर इसके बारे में बताया, तो लोकेशन एक बार देख लेना। ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो वेस्ट जेरूसलम था वो इसराइल की कैपिटल बोला गया था डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पर। ये बोल रहे हैं हम उस पर्टिकुलर चीज़ से बाहर निकलते हैं, हम उसको नहीं मानेंगे क्योंकि यहाँ पर जबरदस्ती वाली बात हो रही थी, तो उसके चलते बातें देखने को मिल रही है। ओके, क्वेश्चन है यहाँ पर आप लोगों के सामने बात की जा रही है किसके बारे में, एक पर्टिकुलर वोल्केनो के बारे में जिसका नाम है यहाँ पर क्या, मुआना के, ठीक है। तो ये आप लोगों को रिसेंटली अभी न्यूज में देखने को मिल रहा है। तो ये बेसिकली देखा गया 30 मीटर टेलीस्कोप के थ्रू, ठीक है। तो आप लोगों को ये बताना है कहां पर सिचुएटेड है, इंडोनेशिया, पपुआ न्यू गिनी, इसी के साथ में फिलीपीन और यहाँ पर हवाई। सही आंसर बताइए। Next question, S four hundred air defence system, ये तो बता ही दोगे, इसराइल, यूएसए, रसिया या फिनलैंड बताना। नेक्स्ट यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लेना। तिलहन मिशन के बारे में बात की जा रही है और यहाँ पर देखो चेंज आप लोगों के लिए किया गया। कई सारे बच्चे बोले थे सर ये क्वेश्चन भी हिंदी में कर दिया करो, तो थोड़े थोड़े चेंज तो देखो आप लोगों के लिए आप लोगों को देखने को मिल ही रहे हैं, ठीक है। जितना होता है, क्योंकि जितना चेंज किया जाए ना उसमें एक्स्ट्रा टाइम लगना स्टार्ट हो जा रहा है, तो थोड़ा सा तो आप लोग भी यार थोड़ा सा तो पेशेंस रखो। ये पहले बिल्कुल भी सारी इंग्लिश में ही हुआ करती थी, अब काफ़ी कुछ हिंदी में हो रही है और कुछ ही दिनों में आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें और अच्छे से दिखने लगेंगी, ठीक है। इनका एक्सप्लेनेशन भी आप लोगों को हिंदी में मिल जाता है, तो ये सारी चीज़ें आप लोग देख लिया करें। तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हो ही नहीं रहा है, तो थोड़ा सा आप लोग पेशेंस भी रखो, ओके। इसके बारे में बताना और ही बातें डिस्कस करूंगा। नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है नमस्ते, एक पोर्टल है, कौन सी मिनिस्ट्री का है, डिफेंस, कम्युनिकेशन, आयुष या एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री, बताना जरूर। एक यहां पर क्वेश्चन है सी सेट का, वीडियो को पॉज कर कर इसका आंसर देना। अब ये मत बोलना सर ये वाले ऑप्शन भी हिंदी में कर दो, मतलब ये ये नंबर भी हिंदी में लिख दो क्या <laughs> पहचान पाओगे हिंदी में? <laughs> आंसर बताओ इसका क्या है, देखता हूं कौन से आंसर देता है। तब तक प्लेस इन न्यूज डिस्कस कर लेता हूं, तब तक आप लोग इसको अटेम्प्ट करो, ठीक है। प्लेस इन न्यूज जो है यहाँ पर यह है चंबल रिवर, काफी इंपॉर्टेंट रिवर चंबल रिवर आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो चंबल रिवर की एग्जैक्ट लोकेशन अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ से आप लोगों को नजर आएगी। तो यहाँ पर आप लोग ये चंबल रिवर देख सकते हैं। रिवर सिस्टम में आप लोग अभी यहाँ पर कवर करा रहा हूँ, इसलिए मैं कह रहा हूँ जो जो भी आप लोगों से डिस्कस कर रहा हूँ कुछ चीजें आप लोग लिखते हुए चलो और कुछ चीजें आप लोग जो है याद रखने के लिए उनको प्रैक्टिस भी करते चलो, क्योंकि जैसे जैसे आप लोग यहाँ पर चीजों को करते रहोगे ना उस तरीके से आप लोग यहाँ पर चीजों को अच्छे से कर पाओगे। क्योंकि रिविजन आप लोग, मान लीजिए मैंने कई प्लेसेस आप लोगों के डिस्कस कर लिए पूरे वीक में, पर लेकिन आप लोग उसको रिविजन ही नहीं कर रहे तो क्या क्या फायदा उस चीज़ का। तो रिविजन करते हुए चलना है। सबसे पहले कौन कौन से राज्य में चंबल रिवर बहती है, तो अगर आप लोग हिमाचल प्रदेश, सॉरी मध्य प्रदेश, अगर आप लोग मध्य प्रदेश, इसी के साथ में आप लोग यहाँ पर राजस्थान और आप लोग उत्तर प्रदेश से आते हैं तो ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है चंबल रिवर, इसके बारे में याद रखिएगा। डिस्टेंस लगभग 1024 किलोमीटर है यहाँ पर, और कुछ इसके बारे में बेसिक जो डैम वगैरह कहाँ पर है इसके बारे में कुछ कहाँ कहाँ से क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर डाली गई है। हल्का सा नजर इसके ऊपर आप लोग डाल लीजिएगा, ठीक है। कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कंफ्यूजन होगा तो फिर दिक्कत होगी, तो कंफ्यूजन से डिस्टेंस बनाकर रखनी है। आंसर क्या गया यहाँ पर, अगर बात करें ये पर्टिकुलर ज्वालामुखी जिसका नाम है आपका मोनाको, तो ये आप लोगों को वहां पर देखने को मिला, तो याद रखिएगा ये हवाई आइलैंड, ठीक है। इसी के साथ में next S four hundred system Russia का है, कोई बोलने वाली बात ही नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर बात करें जो तिलहन मिशन, ये जरूर याद रखिएगा। तिलहन मिशन जो है ये सी यानी कि ऑयल सीड के लिए है। यहाँ पर हमारे देश में INDIA के द्वारा अभी यहाँ पर इसको लॉन्च किया गया, इसके ऊपर काफी ज्यादा फोकस भी किया जा रहा है, ठीक है। ऑयल सीड यानी कि जो भी जैसे सरसों का दाना होता है ना उसमें से तेल निकलता है, सरसों का तेल, उसी तरीके की बात की जा रही है। नमस्ते लंदन, नमस्ते लंदन नहीं नमस्ते INDIA, ठीक है। तो ये आयुष मिनिस्ट्री का प्रोग्राम है, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। एक्सप्लेनेशन भी रहता है इनका पीपीटी में, जब डाउनलोड करोगे पीपीटी में एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा हिंदी और इंग्लिश दोनों में, तो याद रखिएगा, ओके।
सी सेट का ये क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, तो यहाँ पर इसका आंसर क्या है, इसका आंसर आप लोगों को देखने को मिलेगा बी, ठीक है। इसका भी पूरा एक्सप्लेनेशन आप लोगों को मिल जाएगा पीपीटी के अंदर, जैसे देखोगे ये पर्टिकुलर सारी चीजें आप लोगों को मिल जाती है। ओके, तो ये बेसिक चीजें हैं यहाँ पर जिसके बारे में आप लोग समझ सकते हैं। कोई भी कंफ्यूजन यहाँ पर आप लोगों को नहीं होना चाहिए, अगर होगा तो आप लोग उसको दूर करने हैं। बाकी यहाँ पर नीतीश के द्वारा काफी अच्छे से आंसर दिए गए हैं। आज के SLV कमांडो है नीतीश, और आप लोगों भी ऐसे ही पार्टिसिपेट करना है, कोई भी डाउट आप लोगों को नहीं होना चाहिए, डाउट होगा तो उसको दूर कर कर जाना है। ओके, अरे यार वोकेबलरी तो रही गई। <laughs> चलिए पांचों के पांचों शब्द हैं आप लोगों के वोकेबलरी के, इनको आप लोग देखना, इनके ऊपर सेंटेंस फॉर्म करना जितना हो सके जरूरी, तो उसको आप लोग जरूर देखना, ठीक है। पहले यहाँ पर वेंडलाइज एक बार बता देता हूँ, एक बच्चे के द्वारा लिखा गया था, सर सुना मैं देख नहीं पाता हूँ, चलिए कोई नहीं, एक बार बता देता हूँ हल्का सा। वेंडलाइज हो गया उपद्रव मचाना, उपद्रव मचाना, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हो गया, ये हो गया डेमिनिशन, ये हो गया कमी किसी चीज में। स्लिजी, ये हो गया निर्बल, ठीक है। पेनिप्ले, ये आप लोगों को धूमधाम देखने को मिलेगा। एट्रिशन, ये आप लोगों को संघर्ष देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये इसके बेसिकली आप लोगों को सिनोनिम और एंटोनिम्स भी हैं जो कि याद रखिएगा। मल्लिकार्जुन खड़गे साहब के बारे में पूछा गया था, तो मैंने आप लोगों को बताया था कांग्रेस में पहली बार परिवार से बाहर जाकर कोई पर्टिकुलर परसेंट जो है वो कांग्रेस का प्रेसिडेंट बना है, तो इसलिए यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट है। और खासकर पॉलिटिकल पार्टी के अंदर इंटरनल डेमोक्रेसी होनी चाहिए, ये कहीं ना कहीं यहाँ पर ये दिखा रहा है कि अब कांग्रेस जो है वो थोड़ा इंटरनल डेमोक्रेसी की ओर चल रही है, तो ये अपने आप में काफी बड़ी बात है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। एक और छोटी सी बात यार, फिर से मैं बोलूंगा कि अपनी शानदार तरीके से अगर लाइफ को एंजॉय करना है तो ये थोड़ा सा काम आप लोग जरूर करिएगा, अपना पर्टिकुलर शेड्यूल अच्छे से फॉलो करिएगा, और खासकर ये चीज़ें ध्यान रखनी है, तभी आप लोग चीज़ों को अच्छे से लेकर चल पाओगे। तो हाउस द जोश, कम तो नहीं हुआ, हाई होना चाहिए। और बाकी कॉन्ग्रेचुलेशन जरूर लिख दिया करो दोस्त, जो भी सिलेक्शन होता है इसलिए परिवार से आप लोग के परिवार के पार्ट है, तो प्यार बांटने से बढ़ता है, कभी कम नहीं होता है। तो किसी का सिलेक्शन हो रहा है तो उससे चिढ़ना नहीं। एक बच्चा कह रहा है सर ये डेली सिलेक्शन के मैसेज देखकर चिड़न होने लगी है, मेरा नहीं हो रहा है। चिड़न हो रही है तो फिर तो नहीं होने वाला है। अगर चिड़न नहीं हो रही है और मोटिवेशन मिल रहा है कि हाँ यार इनका हो रहा है मेरा भी होगा, तो ही जिंदगी में आगे बढ़ पाओगे दोस्त। दूसरों की खुशी से चिढ़ना नहीं, उसमें बेसिकली अपने आप को एंजॉय कर कर आगे बढ़ना सीखो। ओके, तो all the best to all of you, अच्छे से एंजॉय करो और दीपावली की एडवांस में शुभकामनाएं। इससे अच्छा अपने शेड्यूल को फॉलो करते हुए बढ़ो और फिर एंजॉय भी करना। ओके, तो घर पे भी सबको अच्छे से ध्यान रखना, अपना भी ध्यान रखना, और थोड़ा सा मौसम चेंज हो रहा है उसके लिए भी थोड़ा सा तैयार रहना। ओके, तो all the best to all of you. तो बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।